डे टाइम पे उसने कुछ चीज़ें फाइनलाइज करा के चेक वेरीफाई करनी थी, वो भी कर दी, ठीक है। फिर उसने कोई टैक्स की वेरिफिकेशन करनी थी, वो भी कर ली। फिर उसने कोई टैक्स के नोटिस आए हुए थे, उसको कंसल्टेंट के साथ डिस्कस करना था, रिप्लाई करना था, वो भी कर लिया। बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, वो कहते हैं एक काम कर लिया आज के लिए बहुत है। अकम्पलिशमेंट सिर्फ उसी वक्त मिलेगी जब आपने जो सक्सेस स्टोरी बनाई है वो पूरी ईमानदारी से बनाई है, इंटेग्रिटी उसके अंदर थी, इंटेंट आपका ठीक था, आपका करेक्टर हंड्रेड परसेंट प्रूवन था कि आपने सही जायज़ तरीके से वो सक्सेस हासिल की है, then you will feel accomplishment for your success. एक क्वार्टर में आपने सेल्स तीन महीनों में या चार महीनों में सेल्स 120 परसेंट अचीव कर ली और आप बल्ले बल्ले जी मैंने तो बहुत बड़ा रिजल्ट दे दिया, और अगले महीने में बाकी सारे आपसे ऊपर बैठे हुए हैं, आप 80 परसेंट पे बैठे हुए हैं, तो क्या ये रिजल्ट ठीक जा रहा है आपका? सो, मेरा नाम जी Muhammad Farooq है, मैं Allied Marketing पे executive director and general manager हूँ। Allied Marketing establish in 1898 और इसको इस वक्त ये वाला जो 2023 का साल जा रहा है ये 125 साल कंप्लीट हो रहे हैं Allied Marketing को। So I have been associated with the company since last 16 years. मैं बेसिकली तो सीए फाइनलिस्ट हूँ, लेकिन मैं अब काफ़ी अरसे से फाइनेंस को खैर ओवरसी करता हूँ, साथ साथ मैं ऑपरेशंस एंड सेल्स भी देखता हूँ। सो, बड़ा शॉर्ट सा मैं अपना इंट्रो करा देता हूँ। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं सीए प्रोफेशनल हूँ और मैं हेड ऑफ फाइनेंस रहा Allied Marketing में। उससे पहले मैं कुछ इंडस्ट्री में जैसे शुगर मिल में मैंने काम किया है और इस फार्मास्यूटिकल में मैं एज हेड ऑफ फाइनेंस एक ग्रुप में काम किया है। इसके अलावा मैंने टेक्सटाइल में कुछ अरसा गुजारा है, बट मोस्टली मेरी लॉन्ग टेनोर जो है वो that is at Allied Marketing. Allied Marketing जो है वो पाकिस्तान टोबैको कंपनी की लाहौर और रायविंड की डिस्ट्रीब्यूटर है। Allied Marketing तकरीबन सेंट्रल पंजाब, जिसमें फैसलाबाद रीजन शामिल है, लाहौर, गुजरांवाला तक की रीजन शामिल है, उस और इधर कसूर तक और इधर रायविंड पत्तोकी तक। हयात कीमिया, मॉलफिक्स डाइपर्स, पापिया टिशू टिश्यूज़ आपने शायद नाम सुना हो, तो उसकी डिस्ट्रीब्यूटर है। इसी तरह हयात Allied Marketing जो है वो निमकोज़ एक ब्रांड है, उसकी पंजाब और के पी के की डिस्ट्रीब्यूटर है। और ई बी एम का, पीक फ्रीन्स का, सुपर बिस्किट का नाम आप सब ने सुन रखा होगा, उसके भी हम डिस्ट्रीब्यूटर हैं Allied Marketing वाले।
सो, मैं इस पे ज़्यादा टाइम नहीं लगाता, हम आगे चलते हैं। हमारा एक छोटा सा और भी, जैसे माशाल्लाह बड़ा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कासिम अली शाह साहब, हमारा भी एक ऑर्फनेज हाउस है छोटा सा जो कि झेलम में है। वहाँ पे हम बिल्कुल जो बेसहारा बच्चे हैं उनको लाते हैं और उनकी परवरिश और पढ़ना और पढ़ाते उनको हम एल जी एस और बीकन हाउस स्कूल्स में हैं, ताकि उनमें से भी कल इंशाल्लाह हमसे ज़्यादा kamyab लोग बने। बल्कि ख्वाहिश है कि पाकिस्तान को लीड करें वहाँ पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं हमारे साथ। सो, आज का टॉपिक जैसे हमारे होस्ट ने आपको, I can move no issue, okay, हमारे होस्ट ने जैसे इंट्रोड्यूस कराया वो आप सब ने सुना है। बी क्रेडिटेबल से सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात जहन में आती है वो क्या आता है हमारे जहन में? आपके ख्याल में क्या, कौन लोग बी क्रेडिटेबल, क्रेडिटेबल कौन हो सकता है बंदा? कोई एक दो बातें जो आपके जहन में आ रही हैं वो बताएं।
जिस पे भरोसा किया जा सके, जिसकी बात पे आप यकीन करें कि ये जो बात कहेंगे वो सही होगी।
वो आपने एक बात सुनी होगी कभी किसी से, शायद स्टोरी मुझे याद रह गई, मैंने सुनी भी है, कहीं पढ़ी भी है। तो मोहम्मद अली जिन्ना साहब कायदे आज़म, कायदे पाकिस्तान, जो कि जब अलामा ने वो सारा एक विजन दिया कि पाकिस्तान बनना चाहिए, मुस्लिम रियासत अलहदा बननी चाहिए, तो वो मीनार पाकिस्तान में क्या कर रहे थे, ख़िताब कर रहे थे अवाम से। तो एक बाबा जी जो कि अस्सी पचासी नब्बे साल के बुज़ुर्ग थे, वो बड़े नारे लगा रहे थे सबसे ज़्यादा पीछे खड़े हुए कि कायदे आज़म जिंदाबाद, इंशाल्लाह हो जाएगा। सो बेसिकली वो कायद तो ज़्यादा आपको पता अंग्रेज़ी बोलते थे, उर्दू बहुत कम बोलते थे, उर्दू भी बोलते थे बट बहुत, और पंजाब के बाबा जी को आपको पता उर्दू बड़ी मुश्किल से उस वक्त में समझ आती होगी। तो उन्होंने कहा जी आपने, किसी ने उनसे सवाल किया बुज़ुर्ग से कि आपने क्या देखा, आपने क्या देखा? तो उन्होंने कहा जी बात यह है, पूछा कि आपको समझ आ रही है क्या कह रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी जो भी कह रहे हैं सच कह रहे हैं, और जो कह रहे हैं वो होगा। बंद कायद की बात में वजन है और कायद कभी झूठ नहीं बोल सकते। सो क्या था बेसिकली, कायद आज़म की Credibility थी, लोग उन पे एतबार करते थे, लोगों को उन पे एतमाद था, ट्रस्ट था, यकीन था कि जो वो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं। वो क्यों था? वो ट्रस्ट कैसे क्रिएट किया जा सकता है? आपको कुछ आप बताना चाहेंगे, कोई कंट्रीब्यूट करना चाहेंगे मेरे साथ?
ट्रस्ट बेसिकली कोई ओवरनाइट नहीं आता, इंसान की कमाई होती है ज़िंदगी की, जो वो सारा बिहेव करके लोगों को दिखाता है तो फिर लोग उस पर ट्रस्ट करते हैं।
बिल्कुल।
इंसान का करेक्टर मैटर करता है।
बिल्कुल ठीक है, शाबाश। सो बेसिकली सबसे पहले आपको देखना ये पड़ेगा, ट्रस्ट लोग आप पे क्यों करेंगे? पहले आप खुद अपने ऊपर ट्रस्ट करते हैं। आपको लगता है कि आप अपनी इनर साइड को छान के देखें कि do I do am I trustable, मैं खुद ट्रस्टेबल हूं, मुझे अपने ऊपर यकीन है कि मैं ये कर सकता हूं, तो फिर क्या होगा? फिर लोग भी आपके ऊपर ट्रस्ट करेंगे। तो सबसे पहले क्या है, do I trust myself, मैं अपने आप को, मुझे अपने ऊपर एतमाद है, मैं अपने आप को ट्रस्ट करता हूं। फिर क्या होगा? फिर लोग आपको ट्रस्ट करेंगे, आपसे बहुत सारे हाथ मिलाएंगे, आपके सामने एक से दो, दो से तीन, फिर करते करते कतरे कतरे से पूरी यूनिवर्स आपके पीछे खड़ी हो जाएगी। क्या होगा? पूरी यूनिवर्स आपके पीछे खड़ी हो जाएगी। और वो कैसे खड़ी होती है? जब आप, जब आप जैसे हमारी बहन ने बात की है कि जब आप का करेक्टर ठीक होता है, जब लोग आपको ट्रस्ट करते हैं, जब आप सच्चे इंसान होते हैं, जब आपने जो वादा कर दिया वो वादा आप पूरा कर रहे होते हैं, जो आपने कह दिया है वो आप करके दिखाते हैं, चे जाए के आपको खुद से भी नुकसान हो रहा हो। आपने जो बात कह दी, प्रॉमिस आपने पूरा करना है, तो फिर क्या होगा? लोग आपको ट्रस्ट करेंगे। ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि यार हमारे जो बॉस हैं, जो हमारे लीडर हैं, जो हमारी लीडरशिप है, जो मेरे सीनियर हैं, जो मेरे मैनेजर हैं, जो इन्होंने कह दिया ये पूरा करेंगे, ठीक है। वो जैसे इन्होंने सर ने बात की, आपका क्या नाम है सर?
मुनीर हुसैन।
मुनीर हुसैन साहब ने बात की है, वो ट्रस्ट कैसे कायम होगा, वो ट्रस्ट कैसे बनेगा? वो ट्रस्ट इसी तरह बनेगा ना कि मुनीर हुसैन साहब ने अपना करेक्टर जो है, जो प्रॉमिस को फुलफिल करने की जो बात है वो इन्होंने प्रूव की है इन अ लॉन्गर पीरियड। वो वक्त बता रहा है कि इन्होंने वो सारी की सारी जो, जो इन्होंने कमाया है, लोग उसके पीछे खड़े हैं। लोग कहते हैं ये बंदे ने जो कह दिया पूरा करेगा, ये नहीं रह सकता पीछे। ये सो ये बात हो गई कि हम क्या वो लोग हैं, क्या हम इस काबिल बन गए हैं कि लोग हम पे ट्रस्ट कर सकें। जैसे मैं आपके सामने खड़ा हूँ तो अभी आप बीस लोग माशाल्लाह बैठे हैं, तीस लोग बैठे हैं, तो क्या कर रहे हैं आप? तीस लोग बैठे, आपको कुछ ना कुछ सोचा हुआ था कि यार ये जो भी आ रहे हैं भाई, ये कुछ ना कुछ हमें बताएंगे जिसका हमें फ़ायदा हो सकता है, जिसका हमें फ़ायदा हो सकता है। सही है। सो जब आपको ट्रस्ट हो और आपने ये सोचा हुआ था, अपने ऊपर आपको ट्रस्ट था कि हमने कुछ सीख के मौलाना साहब आना है, तो फिर क्या है, फिर आप इसलिए यहाँ पे तशरीफ़ रख रहे हैं कि जनाब कुछ होगा। सो बेसिकली ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ये क्या स्टोरी है कि जनाब मोस्टली क्या होता है कि हम कमिटमेंट कर लेते हैं और पूरी नहीं करते। Credible होने के लिए I am just telling you कि when you will be credible, कि आप प्रॉमिस करते हैं, कहते हैं कि 50% ऑफ अमेरिकन जो हैं वो प्रॉमिस करते हैं अपने आप से कि जी हम ये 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 काम करेंगे। इवन यूनिवर्स में देख लें, हम भी हर साल कुछ ना कुछ गोल सेटिंग करते हैं ना। हम जब हर साल कुछ गोल सेटिंग करते हैं तो क्या होता है, आधे लोग हम में से चलें करते हैं गोल सेटिंग, यार अगले साल मैं ये करूँगा, उससे अगले साल मैं अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लूँगा और मैं ग्रेजुएशन में फर्स्ट डिवीजन से पास हूँगा, या I will be the top person in the class. करते हैं ना हम। मैं सुबह पाँच बजे उठ के नमाज पढ़ूंगा, उसके लिए वॉक और एक्सरसाइज के लिए जाया करूंगा, करते हैं ना हम। हम में से बहुत सारे लोग हैं who set the alarms five o'clock और फिर हम उसको बंद कर देते हैं, फिर सो जाते हैं। सो बेसिकली क्या हुआ यहाँ पे, आपने अपनी Credibility अपनी ही नज़रों में जब खुद ख़राब होती है, सो फिर हम वो जो बात हो रही थी do I trust myself, हम ट्रस्ट अपने आप को नहीं करते वहाँ पे। सो बेसिकली या तो फिर अलार्म ना सेट करें भाई, सोए रहें। पहले कमिटमेंट की पूरी की। कहते हैं कि एट परसेंट जो यूनिवर्स है, जो दुनिया में लोग बसते हैं, जो कमिटमेंट उन्होंने पूरी की वो सिर्फ एट परसेंट उनमें से पूरी करते हैं वो commitment. This is very interesting. आपका क्या नाम है? मोहसिन नवीज साहब। This is very interesting. अब आप ज़रा इसको थोड़ा अप्लाई करें। कैसे अप्लाई करें कि जब एट परसेंट लोग अपनी कमिटमेंट पूरी करेंगे तो क्या होगा एक्चुअली? आपको लगता है कि दुनिया में kamyab लोग कितने थोड़े होते हैं? लाहौर में आप चेक कर लें, अब लाहौर रहते हैं सारे, तो अब अब तो लाहौर में ही है ना इस वक्त। सो कितने kamyab लोग हैं, कितने लोग हैं जिन्होंने डिफेंस में घर बना लिए, कितने लोग हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जिन्होंने दो नंबरियां करके, रिश्वत करके, लोगों का हक मार के घर बनाए, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। कितने लोग हैं जो कैरियर में kamyab हुए और उन्होंने ग्रोथ ली। कासिम अली शाह साहब एग्जाम्पल हैं, हैं कि नहीं हैं? ठीक है ना, साइकिल और पैदल और मोटर बाइक पे शुरू करके आज माशाल्लाह एक मुकाम बनाया। सो बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, आप लाखों एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, ऐसी तो कोई बात नहीं है।
ईदी साहब ने क्या शुरू किया था? अकेला बंदा था जिन्होंने सेंटर शुरू किया था। लोगों को उन पर ट्रस्ट था। पूरे पाकिस्तान में उनकी चलती है एम्बुलेंसेस, पूरे पाकिस्तान में उनकी लोग जा जा के डोनेशंस और ज़कात और सदक़े देते हैं कि नहीं देते? क्यों देते हैं? लोगों को ट्रस्ट है यार, बंदा ट्रस्टेबल है, पैसे नहीं खाएगा, जो पैसे दिए वो अच्छे काम पे लगाएगा, यही ट्रस्ट है ना। और वो जैसे आपने फरमाया कि वो टाइम लगता है उसको बनाने में, टाइम लगता है प्रूव करने में, सही है। सो कमिटमेंट अगर आपने कर दी है वो पूरी करनी है, बेशक उसका नुकसान आपकी ज़ात को हो। मैं ये नहीं कह रहा कि प्रॉमिस से वापस नहीं आना है, प्रॉमिस से वापस भी आ सकते हैं। सो, आपको बेसिकली बताना ये चाह रहा हूं कि ट्रस्ट एक ऐसी चीज है which is the secret of success. Trust is the secret of success. Trust ऐसी चीज है जो कि सेंस ऑफ हीरोइज्म है, ठीक है ना। आप मूवीज देखते हैं सब, जब आप मूवी देखते होते हैं तो हमारे जहन में क्या चल रहा होता है? एक तरफ तो हम देखते हैं कि फिल्म का जो हीरो है, मूवी का जो हीरो है वो कहीं क्राइसिस में है, लेकिन हमारे जहन में ये ज़रूर चल रहा होता है कि he will succeed. ये चल रहा होता है ना, he will succeed. क्यों चल रहा होता है? हीरो को नज़र रख, सामने रख के हम कह रहे होते हैं ना he will succeed, क्योंकि हमें पता है कि उसको यकीन है कि वो kamyab होगा। तो हमें भी ये यकीन लाइफ में होना चाहिए कि हम kamyab इंशाल्लाह होंगे, सही है। सो, अगर ट्रस्ट नहीं है तो फिर क्या हो सकता है? डिस्ट्रस्ट होगा। जब आपको लोग डिस्ट्रस्ट करेंगे तो फिर आप कभी kamyab, मैं और आप kamyab नहीं हो सकते, सही है, ऐसे ही है ना। आप मुझे बताएं कि वाई डिस्ट्रस्ट, वाई डिस्ट्रस्ट?
मोस्टली उनके पास्ट एक्सपीरियंस होते हैं लोगों को उनके साथ, उन्होंने कोई प्रॉमिस किया था जिसको वो डिलीवर नहीं कर सके टाइमली, तो लोग उसके ऊपर डिस्ट्रस्ट करते हैं।
हाँ जी बिल्कुल ठीक है। अगर आपने प्रॉमिस किया है तो प्रॉमिस किसी ने पूरा नहीं किया। I will tell you story. एक बहुत एक्सपीरियंस लॉयर थे, क्या थे? एक बहुत एक्सपीरियंस लॉयर थे, बड़ा नाम था, वेरी नोन बैरिस्टर। तो उनका एक इंटर्न आए उनके पास। कौन आए? इंटर्न उनके पास आए और उन इंटर्न ने, बैरिस्टर साहब ने कहा कि यार अगर कोई फ़ोन आए तो tell him I am not available, tell him I am not available. But barrister was sitting in behind, in front of him. So the intern listen the phone, he replied on the phone when the phone rang. उसने पूछा जी बैरिस्टर साहब अवेलेबल? उन्होंने कहा yes, he sitting on the seat.
इंटर्न ने क्या कहा? He sitting on the seat. So उन्होंने कहा जी काइंडली टॉक टू हिम। फोन आगे बढ़ा दिया कि जी बात करें, और बैरिस्टर साहब का क्लाइंट है, बात तो करनी है, सही है ना। सो बैरिस्टर साहब ने बात करके बाद में उस पर बड़ी आंखें निकाल ली। क्या किया? बड़ी उसके ऊपर आंखें निकाल ली, सही है। तो बैरिस्टर साहब ने ये सोच लिया इसको क्या कर देना चाहिए, इंटर्नशिप से, जॉब से फारिग कर देना चाहिए, घर भेज देना चाहिए, ठीक है। तो इंटर्न कहता है कि बैरिस्टर साहब I will not lie for you. क्या कहता है? मैं आपके लिए झूठ नहीं बोलूंगा। क्या कहता है? मैं आपके लिए झूठ नहीं बोलूंगा। दूसरी बात क्या कहता है? दूसरी बात कहता है मैं आपसे कभी झूठ नहीं बोलूंगा, I will not lie to you. तो बैरिस्टर साहब ने कहा कि यार, एक तो उसने कहा कि मैं आपके लिए झूठ नहीं बोलूंगा तो गुस्सा आया, दूसरी बात क्या थी? मैं आपके साथ कभी झूठ नहीं बोलूंगा। तो क्या हुआ? क्या हुआ? ट्रस्ट बहाल हुआ। और बैरिस्टर साहब का मिसट्रस्ट पहली बात पे था, दूसरी बात पे खत्म हो गया। तो उसने कहा यार इससे अच्छा इंसान, इससे अच्छा एम्प्लॉय, इससे अच्छा असिस्टेंट नहीं हो सकता मेरे लिए। तो क्या करना चाहिए? उसने उसको उसी वक्त इंटर्नशिप से अपना डायरेक्ट असिस्टेंट अपॉइंट किया और उसने फिर ज़िंदगी में बड़ी तरक्की की, वो भी बहुत बड़ा बैरिस्टर बन गया। सो वजह क्या थी? वजह ये थी कि मैं ट्रस्टेबल हूं। उस बच्चे को क्या था जो इंटर्नशिप पे आया था? ही ट्रस्ट हिमसेल्फ, और उसको ये पता था, उसकी इनर साइड ये बता रही थी कि मैं ट्रस्टवर्दी हूं और मैं ट्रस्टवर्दी हूंगा तो लोग भी मुझे ट्रस्ट करेंगे। क्या ख्याल है? और बैरिस्टर साहब जो इतने बड़े एक्सपीरियंस थे, जाहिर है एक्सपीरियंस आदमी से सही बात की जाए तो एक्सपीरियंस आदमी उसको अंडरस्टैंड करता है कि नहीं करता? तो उसने उसने अपने इतने एक्सपीरियंस बॉस के कान खोल दिए कि मैं आपके लिए झूठ नहीं बोलूँगा और मैं आपके साथ भी कभी झूठ नहीं बोलूँगा। सो हमें ज़िंदगी में क्या करना चाहिए? ना किसी के लिए झूठ बोलना चाहिए, ना ना किसी के साथ झूठ बोलना चाहिए। आपका क्या नाम है? एहसन, माशाल्लाह। सो बेसिकली हम घर में क्या कहते हैं? हम अक्सर घर में ये कह देते हैं, बेल होती है, बेटे बता देना कि बाबा घर पे नहीं है, कहते हैं ना। अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एक्चुअली?
दो गलतियाँ कर।
दो गलतियाँ हम कर रहे हैं।
बच्चों को सिखा रहे हैं।
हम बच्चों को बेसिकली मिसअंडरस्टैंडिंग उनको करवा रहे हैं कि जी आप गलत बयानी कर रहे हैं, उनको शुरू से जो उनकी आप कहेंगे बेस वो ख़राब कर रहे हैं उनका, ताकि वो आने वाले वक्त में ये चीज़ें उनके एक्सपीरियंस में आ जाएंगी, वो फिर एतमाद के साथ सच नहीं बोलेंगे।
हम बिल्कुल ठीक है। सो वो बेसिकली आपने तरबियत ही गलत कर दी बच्चे की। जब आपने बच्चे की तरबियत गलत कर दी तो क्या होगा? वो झूठ बोलेगा। सही है ना? मैं चाह रहा हूं कि इंटरेक्टिव सेशन हो, आप लोग भी पार्टिसिपेट करें, इसलिए मैं आपसे हर दफ़ा पूछ लेता हूं कि आप क्या कह सकते हैं इसके ऊपर। सो फिर मैं तो एक्सप्लेन उसको कर ही देता हूँ। बेहतर यह है कि हम इसको मिल के सेशन को चलाएं तो इंटरेक्टिव होगा, फिर दोस्तों को नींद भी नहीं आएगी, जागते भी रहेंगे सारे, ऐसे ही है ना? सो मिल के इसको आगे चलाते हैं। सो जैसे बात हो रही है ना कि बच्चे को हमने अक्सर कह देते हैं बेटा बता देना पापा घर पे नहीं है। लिटिल थिंग्स मैटर। हमने उसको झूठ बोलना सिखाया खुद, तो क्या होगा बड़े होके? तो फिर वो बड़े होके जरदारी साहब भी बन सकते हैं, अल्लाह रहम करे, कोई भी बन सकता है, कोई भी पॉलिटिशियन बन सकता है, कुछ भी हो सकता है, या कोई गलत इंसान बन सकता है। ये तो हमारा ख्याल है ना, ये तो हमने बातें फैलाई हुई हैं, फ़लाँ गलत है फ़लाँ सही है, ये तो अल्लाह जानता है या वो सही जानता है, या बेसिस ऑन the facts हो सकती है। कहा जाता है ना, एक आम कहा जाता है कि जी वो करप्ट हैं, पता नहीं अब ये तो हमें नहीं पता करप्ट हैं कि नहीं है, ये तो अल्लाह जाने या जजेस जाने। So don't be dishonest for a single time, for a week, for a month, for a lifetime. सही है? सो टाइम भी बड़ा थोड़ा है, मैं थोड़ा सा आगे जाता हूँ क्विकली ताकि। सो कोई भी प्रोफेशनल आपको कब ट्रस्ट करेगा? जब आप खुद ट्रस्टवर्दी होंगे। जब तक आप खुद ट्रस्टवर्दी नहीं होंगे तब तक क्या होगा? कोई आपको ट्रस्ट नहीं करेगा। Nobody will follow you, nobody will follow you. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। कुछ अर्सा पहले मेरे पास एक हमारे किसी डिपार्टमेंट से एक खातून तशरीफ़ लाती हैं, वो आके कहती हैं कि जी ये तीन चार लोग जो हैं वो मेरी बात नहीं सुन रहे, वो मेरी बात नहीं सुन रहे, मुझे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, and I am the highest authority. उसके अपने भी दो बॉसेज हैं, वो उनसे भी जाके ये बात कर सकती थी। सो दो रिएक्शन बनते हैं। एक तो यह है कि उनके बॉसेस को बुला के कहा जाए कि जी इनसे पूछें अपने असिस्टेंट से, वो इनकी बात क्यों नहीं सुनते। दूसरा रिएक्शन क्या हो सकता है? दूसरा रिएक्शन ये होता है कि उनको डायरेक्टली लोगों को कॉल करें और उनको कहें भाई बात सुनें इनकी।
But these two reactions are not correct. ये जो आज हम टॉपिक लेके बैठे हैं ना, be creditable, be credit credible in your life, so उसको अगर हम लीडरशिप पर्सपेक्टिव में डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। बेसिक जो इंटरवेंशन बनती है वो ये है, टू आई टोल्ड हर, मैंने कहा देखें आप एक लीडरशिप पोजीशन पे और सीनियर हैं माशाल्लाह, आपकी सात आठ साल का ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक्सपीरियंस है, and you are assistant manager now, you are not supervisor only, so आप एक स्टेप और ऊपर हैं। सो आपको बेसिकली आप में इतनी स्किल होनी चाहिए, आप में इतना डिसिप्लिन होना चाहिए, आपका करेक्टर इतना ज़बरदस्त किस्म का होना चाहिए, आपका एटीट्यूड रवैया उनके साथ इतना अच्छा होना चाहिए, और आपकी अपनी परफॉर्मेंस इस काबिल होनी चाहिए कि लोग आपको आपके असिस्टेंट फॉलो करें। लोग ऐसे ही किसी को फॉलो नहीं करते कि फलां बंदा जो है वो डायरेक्टर लगा हुआ है, जो भी कहेगा सुन लेना। For the time being, short time के लिए शायद कोई मजबूरन सुन ले, लेकिन आपको फॉलो नहीं करेंगे, बाहर जाके गालियाँ ही देंगे। सो क्या होता है फिर बेसिकली, क्या करना पड़ता है? करना ये कर पड़ता है कि आपको खुद प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट होना पड़ता है, आपको अपना करेक्टर इतना बड़ा शो करना पड़ता है कि लोग आपको फॉलो करें। सो, आपको you have to set the standards. अगर आपके अपने स्टैंडर्ड सेट हैं तो फिर क्या होगा, लोग आपको फॉलो करेंगे। अगर कोई ये कह दे कि ऑर्गेनाइजेशन में लोग गिवन टाइम से लेट आते हैं तो उनको दो दो तरीकों से ठीक किया जा सकता है। पहला तरीका तो ये है, उन्हें कहें जी दस मिनट लेट आएंगे आपकी एबसेंट मार्क कर देंगे, जिसको हम क्या कहते हैं, डंडा। हम स्टिक वाला काम कर पकड़ लेते हैं हाथ में, हम कहते हैं जी ये करना है। यही हो गया ना कि आपने सख्ती कर दी कि नहीं आएंगे तो एबसेंट लग जाएगी, सैलरी कट जाएगी। दूसरा काम क्या हो सकता है?
खुद टाइम पे।
वाह ज़बरदस्त। सो आप खुद पहले आके सीट पे बैठे होंगे तो पीपल विल फॉलो यू. क्या ख्याल है? फिर लोग ऐसा नहीं होगा कि आपको फॉलो नहीं करेंगे। बातें तो बड़ी सिंपल सी हैं ना, हम रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी में देखते हैं, हम कई दफ़ा ये कह लेते हैं कि जी अच्छा बी क्रेडिटेबल, पता नहीं क्या डिस्कस होगा। बेसिकली तो लोगों के अपने एक्सपीरियंसेस हैं ना, हम जैसे लोगों के या हमसे जो ज़्यादा काबिल लोग हैं उनके एक्सपीरियंसेस हैं, या जिन्होंने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस में, इंस्टीट्यूट्स में, जिन्होंने कॉन्टिनेंट्स चलाई, उनके एक्सपीरियंसेस ही हैं ना, उनके एक्सपीरियंस के मुताबिक ही हम आगे चलते हैं ना। सो, अब हम आ जाते हैं डिटेल जो उसकी कोर्स हैं Credibility की। कौन क्या कोर्स हैं? Four Cores हैं। The top core is integrity. What is the top core? Top core is integrity.
सो अगर आप में इंटेग्रिटी है, आप दयानतदार हैं तो क्या होगा? अगर आप दयानतदार हैं तो क्या होगा? अगर आप में इंटेग्रिटी है तो क्या होगा? लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे। ये पहला आपका कोर है इंटेग्रिटी का। और इंटेग्रिटी आप कब करते हैं? क्या कोई आपको देख रहा है तो you will do the integrity? No. हमारा तो एज ए मुसलमान सबसे बड़ा जो हमारे जहन में खौफ और सबसे बड़ा जो यकीन है वो क्या है? अल्लाह देख रहा है। हमारे जहन में एज ए मुसलमान भी ये है ना, और बाकी भी जो कौमें हैं जो मुसलमान नहीं है, कुछ और जिनका दीन और मज़हब है, वो भी उनके भी उन्होंने भी कुछ किसी ना किसी को फॉलो करते हैं ना। वो ये सोचते हैं कि देख रहे हैं जो भी जिसको भी फॉलो करते हैं। जैसे हमारे क्रिश्चियन भाई हैं तो यसु मसीह को, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को फॉलो करते हैं, हमारे भी, हम भी उनको मानते हैं, नबी हैं। सो वो मानने का तरीका अलहदा हो सकता है, चीज़ों को अंडरस्टैंड करने का तरीका अलहदा हो सकता है, बट हमारा तो दीन में लिखा हुआ है कि हमने सच बोलना है। दीन दीन में लिखा है ना कि सच बोलना है। दीन कब कंप्लीट होगा? दीन में बार बार नहीं कहा झूठ नहीं बोलना, ये कहा है ना, तो उसका क्या मतलब है? सच बोलना है। So no one is watching you और आप सच बोल रहे हैं, कोई आपको देख नहीं रहा और आप क्या कर रहे हैं? सच बोल रहे हैं। So integri integrity is walking the talk, walking the talk. क्या मतलब है इसका? मतलब ये है भाई कि जो मैं कर रहा हूं बिल्कुल सच्चे दिल से, as per rules and regulation सही काम कर रहा हूं। आपने खुद से अपने ऊपर चेक रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? खुद से अपने ऊपर आपने चेक रखा हुआ है। आप अपने अंदर से, अपने अंदर से और बाहर से सच्चे हैं। क्या है? अंदर से और बाहर से सच्चे हैं। जो आपके अंदर है वही आपके बाहर है। जैसे आप अंदर से हैं वैसे ही लोगों से बिहेव करते हैं। ये नहीं है कि आप कह दें कि जी लोगों के सामने तो आप बहुत ज़्यादा प्रचार करें कि जी मैं बहुत दयानतदार हूँ, बहुत ईमानदार हूँ, लेकिन अंदर से आप बिल्कुल ही सारे गलत काम, जो फ्रॉड, जो टैक्स चोरी, जो बेईमानी, ठीक है, लोगों के पैसे खा जाना, आप सारा कुछ करते रहें, तो फिर आप अंदर और बाहर आपका बराबर नहीं हुआ। तो अंदर और बाहर आपका कब बराबर होगा? जब आप सच बोलेंगे, जब आप दयानतदार होंगे, जब आप ईमानदार होंगे, तब आपका अंदर और बाहर क्या होगा?
बराबर होगा। सो हमें क्या करना है बेसिकली? सच बोलना चाहिए, सही है। सो बेसिकली आपको मैं एक ईमानदारी के एक दो किस्से सुनाता हूँ। लास्ट टाइम मेरी पहले इंटरवेंशन Qasim Ali Shah Foundation से हुई थी, कोई दो हज़ार अठारह में शायद। तो I was in Japan कोई twenty twenty five days, H R M का एक कोर्स था। तो वहाँ पे मैं देखता था कि लोग ट्रेनों पे भाग भाग के नहीं चढ़ते थे, लोग लाइन में आके खड़े हो जाते थे प्रॉपर। कोई बंदा किसी रोड पे कोई कूड़ा करकट नहीं फेंकता था, शॉपर अपने पास होते थे या डस्टबिन में फेंकता था। रोड पे चलते हुए कोई सिगरेट नहीं पीता था। एक हर जगह पे कोई आधे किलोमीटर के बाद ट्रेन साइड की, ट्रेन के अंदर ही कोई जगह, कोई किसी जगह पे बनी हुई, पूरा एक रूम लॉक बना होता है, या या जहाँ पे ट्रेन रुकी वहाँ पे कोई बाहर जगह बनी हुई है। रोड साइड पे कहीं आधा किलोमीटर किलोमीटर किसी को चलना पड़ता है, वहाँ पे एक पर्टिकुलर स्पेस है, स्पेसिफाइड है, you can smoke. तो लोग बिल्कुल मनोअन हंड्रेड परसेंट उस पर अमल करते हैं। और बन, हमारे साथी जो हैं सारे वो परेशान हो जाते हैं कि जी लोग ये कैसे अमल कर रहे हैं। अब अमल इसलिए कि लोग सच्चे हैं, लोग ईमानदार हैं, जो कह दिया उस पर अमल करते हैं, सही है। बिल्कुल जब ट्रेन उनको पता होता है कि भाई सामने चल रहा है कि दस सेकंड रह गए हैं दरवाज़ा बंद होने में, कोई भाग के चढ़ने की कोशिश नहीं करता। इसका मतलब ट्रेन चले जाएगी, अगली ट्रेन पे मैं चले जाऊंगा। सो, हम क्या करते हैं, हमने भगदड़ मचाई होती है हर जगह पे, ऐसा करते हैं ना हम। सो लिटिल थिंग्स मैटर, ये चीज़ें ज़िंदगी में मैटर करती हैं, ये भी दयानतदारी है। हम लोगों का हक, हम अपने लोगों का दूर की बात, हम अपने बहन भाइयों का हक खा जाते हैं। हमारे मुल्क में क्या होता है, हमारे मुल्क में भाई बहन का हक नहीं देता, नहीं देता ना, तो ये क्या इंटेग्रिटी है। और और हमारे मुल्क में इतनी बड़ी दाढ़ी रखी होती है और नमाजें हम माशाल्लाह पांच पढ़ते हैं, हर वक्त हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन बहन का हक नहीं बनता, कहते हैं, कहते हैं ना। तो बात यह है कि बहन का हक तो यार हमारे दीन ने लिख दिया है, तो हमें वो देना है। तो फिर कैसे ईमानदार हुए हम? लोग कहते हैं ना फलां यार क्या बात है, बड़ा ईमानदार है, कहते हैं ना हम सारे मिलके ये बात करते हैं ना। सो बेसिकली ईमानदारी तो हर स्टेप के ऊपर है, क्या ख्याल है? सो, हमें बेसिकली ईमानदार होने के लिए कोशिश पूरी ज़िंदगी में करनी पड़ती है, बट इंटेग्रिटी का रिवॉर्ड देते हैं अल्लाह, ये नहीं हो सकता। अगर किसी का ये यकीन नहीं है कि कोई ईमानदार है उसको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, ये पॉसिबल ज़िंदगी में नहीं है। पैसा ही सब कुछ नहीं होता है। Yes money matters, yes money matters, but money is not everything. ठीक है, लियाकत अली ख़ान साहब जो पहले पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी डेथ होती है तो उनके अकाउंट में से कितने पैसे निकले थे?
One hundred forty one rupees, ठीक है। सो, uh, हम सबको बेसिकली सबसे पहला ज़िंदगी का असूल टू बी क्रेडिटेबल बनने के लिए क्या करना है, हमें इंटेग्रिटी अपनी बिल्ड करनी है, उसके ऊपर हमें काम करना है। सही है। मैं आपको जापान की बात कर रहा था, मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ जापान की। Is this working properly? Okay, so Japan की मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। वहाँ पे जापान में आपको can you imagine, guess anybody, आप में से जितनी भी ऑडियंस बैठी है, कि जो पुलिस स्टेशन है उन्होंने गवर्नमेंट को लिखा कि जो लोगों को रास्ते में आते जाते चीज़ें मिली, किसी का मोबाइल मिल गया, किसी का वॉलेट मिल गया, किसी की वॉच मिल गई, रोलेक्स की वॉच, जापानी बड़े अमीर होते हैं, बड़ी बड़ी महंगी चीज़ें वो पहनते हैं, मोबाइल भी अच्छा इस्तेमाल करते हैं। तब मैं 2017-18 की बात कर रहा हूँ, तब बड़े बड़े अच्छे मोबाइल इस्तेमाल करते थे, हम उस तरह के नहीं करते थे उस वक्त। सो, उन्होंने लेटर लिखा गवर्नमेंट को कि सर इसका कोई डिसीजन लें, हमारे पास इतनी ज़्यादा माल गनीमत जमा हो गया है जो लोगों ने आके जमा कराया है, that is hundreds and thousand of billions जो पड़ा हुआ है और उसका कोई क्लेमेंट नहीं है। इंटरेस्टिंग फैक्ट पता क्या है, अगर कोई छः महीने या साल तक कोई एक टाइमलाइन उन्होंने डिफाइन की हुई है, correct me if I am wrong, उस वक्त तक कोई क्लेमेंट नहीं आया और वो जाके वॉलेट जो है वो किसने डिपॉजिट कराया, फॉर एग्जाम्पल मोहसिन साहब ने कराया, फॉर एग्जाम्पल मोहसिन साहब ने कराया वॉलेट जो जमा कराया, सही है, is this right? So Mohsin साहब ने जो वॉलेट जमा कराया वो क्लेम कर सकते हैं, वो ले सकते हैं अगर वो उसको कोई लेने नहीं आया, या इन्होंने इनको गोल्ड मिल गया दो के जी रोड के ऊपर, इन्होंने जाके जमा कराया तो ये ले सकते हैं जाके, छः महीने साल तक चेक रख सकते हैं अगर वो क्लेमेंट नहीं आया कि ये ले लें। लेकिन not a single case पूरे जापान में कि कोई, कोई जाके क्लेम कर ले कि ये मैंने जमा कराया था तो ये मुझे वापस कर दें क्योंकि लेने नहीं आया। Integrity, this is not mine, ये पैसे मेरे नहीं हैं, ये गोल्ड मेरा नहीं है, ये वॉलेट मेरा नहीं है, मैं इसको नहीं लूँगा। मैं अपनी मेहनत ईमानदारी से खुद अपना मकाम बनाऊंगा। जब हम ये करेंगे, वो हम डिस्कस ये कर रहे थे कि अगर हम क्वेश्चन जो हैं लास्ट सेशन दस पंद्रह मिनट में रख लें तो उससे ये होगा कि ये अगले घंटे में इंशाल्लाह we will conclude the session, क्योंकि डेढ़ घंटे का तो सेशन है टोटल, तो उसके अंदर अंदर ही हमें डेढ़ से दो घंटे में चीज़ें सारी कंक्लूड करनी है। So if you can, if अगर ज़रूरी है तो you can ask, कोई मसला नहीं।
बेसिकली टॉपिक से रिलेटेड।
लेकिन मैं बाद में करूँ।
जी ठीक है। सो ये एक एग्जाम्पल बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है कि जनाब इतने लोग ईमानदार हैं। मैं आपको एक पर्सनल स्टोरी सुनाता हूँ। मैं 1995 में ऑडिट पे था, एक पाकिस्तान में कंपनी थी इस्लामाबाद में, नॉर्दर्न पॉलीथिलीन लिमिटेड, और ये कंपनी उस वक्त की जो कंपनी की टोटल प्रोजेक्शन थी वो कोई six to seven billion rupees थी। 1994 का six to seven billion rupees का आप लोग अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना, उसको मेरे ख्याल में कोई सिक्स सेवन परसेंट से या एट परसेंट टेन परसेंट से मल्टीप्लाई कर दें तो सत्तर अस्सी बिलियन बन जाता है अभी का, ऐसा ही है। वहाँ पे एक हेड ऑफ फाइनेंस होते थे जो हमारे ही एक कंपनी के पुराने चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, सीनियर थे। उनके पास वो उस वक्त, अभी तो पेमेंट होती है ना बाकायदा बैंकिंग के थ्रू और मनी एक्सचेंज से किसी की इंपोर्ट के बिल की पेमेंट नहीं हो सकती, तो तब हो सकती थी पेमेंट्स। तब आपको मनी मार्केट से जाके डॉलर्स या पाउंड्स या कोई और foreign currency you have to buy that. So वो वो बाय की उन्होंने, तो हुआ ये कि भेजने का टाइम ख़त्म हो गया जब तक वो वहाँ पहुँची, तो they bring it down to office. Office में ला के हेड ऑफ फाइनेंस को दी दे दी गई कि वो इसको अपनी निगरानी में लॉक करा दे, क्योंकि फॉरेन करेंसी है, मे बी वो उस वक्त के कोई दो करोड़ रुपए हों पाकिस्तानी, तीन करोड़ हों, चार हों, पाँच हों, तो बहुत बड़ी पैसे थी ना। वो सीनियर बंदा उसको जाके कैशियर्स और साइन ऑफ करके लॉक कर दे प्रॉपरली, तो उनको दे दी गई। जो हेड ऑफ फाइनेंस थे, मुझे याद है आज भी उनका नाम, उमर मल्ली साहब, तो उनको कुछ चोट हाथ पे लग गई अचानक कहीं ऑफिस में, तो उनको ख्याल नहीं रहा कि ये बैग मैंने लॉक कराना है। वो अचानक डॉक्टर के पास जाते हैं, उनके एक और दोस्त हैं, कुलीग हैं ऑफिस में, वो उनको ले जाते हैं अपनी गाड़ी में, और वहाँ से उन्होंने कहा यार मुझे घर छोड़ दें, तो उन्होंने उनको घर छोड़ दिया। एक तरफ तो खैर नेग्लिजेंस भी है, लेकिन हुआ ये वो चले गए, हम सारे बैठे हुए थे, हमें तो नहीं पता बैग में क्या है, बैग में क्या गया है, हम सबको किसी को भी नहीं पता, बट बैग उनकी टेबल पे सामने पड़ा हुआ था। वो नहीं सूट, वो छोटे बैग होते, ब्रीफ केस टाइप बैग, उसमें पैसे भरे हुए थे, डॉलर्स या पाउंड जो भी था। अब ऑफिस में एक पीएन थे, मैं उस ऑफिस में, बड़े पुराने, अरीफ उनका नाम था, मुझे आज भी याद, अरीफ खान उनका नाम था। वो फोर्सेस से एज सोल्जर रिटायर्ड थे, मे बी कोई नाइक होंगे या हवालदार होंगे, इस तरह का उनका कोई रैंक फौज में था, इससे बड़ा रैंक नहीं था। He was in charge of security and peons और इस तरह के जो लोग ऑफिस में होते हैं उनके वो इंचार्ज थे। And he used to stay in the office रात को, पीछे उनके रूम बने हुए थे जो लोग ऑफिस में होते थे, गार्ड और इस तरह के जो लोग सारे हैं वो वहाँ ठहरते थे। तो जब वो सारे लोग चले गए तो उसका काम होता था वो हर ऑफिस को जाके लॉक कराता था। जब वो ये फाइनेंस डिपार्टमेंट लॉक कराने गया तो he found a bag full of, उसने उसको खोलने की कोशिश की तो खुल गया, वो फ़ौरन ही लॉक ही नहीं था। सो, उसने कहा जी ये तो कोई बहुत ज़्यादा अमाउंट है, उसने उसी तरह उसको लॉक किया है और ले जाके अपना जो ट्रंक होता है जो फौजी फौजियों के ज़माने का उसके पास था, उसके अंदर रख के उसके ताला लगा दिया। ठीक, वो साहब जो हेड ऑफ फाइनेंस थे उमर साहब, उनकी कहीं बारह बजे एक बजे रात को आंख खुली, उन्होंने ना आओ देखा ना ताओ देखा। ही कॉल्ड अस, हम वहाँ पे गेस्ट हाउस में ठहरे हुए थे एफ सिक्स थ्री में इस्लामाबाद में। तो क्योंकि हमारी कंपनी का वो सीनियर था, ही डोंट वांट के जी किसी ऐसे बंदे को कॉल करे और कोई मसला बन जाए। तो हमारे जो ऑडिट मैनेजर थे अली साहब, उन्होंने फ़ोन उठाया, उन्होंने कहा जी उमर। तो उन्होंने कहा जी वो वहाँ पे मैं बैग भूल आया हूँ। तो क्योंकि we were the nearest people, हम अगली स्ट्रीट में ठहरे हुए थे, हम एक एफ सिक्स थ्री में थे, वो एफ सिक्स फोर में था, तो साथ वाली स्ट्रीट में वो ऑफिस था। तो माय मैनेजर सेड के जी फारूक जंप। खैर हम क्विकली जाते हैं वहाँ पे और जाके हम नॉक करते हैं, वो गेट पे आते हैं। उन्होंने कहा जी सर। हमने कहा यार वो उमर कुछ कह रहे हैं। उन्होंने कहा सर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उमर साहब जो भी, अभी हमने कोई बात नहीं की, उमर साहब जो भी कह रहे हैं वो सारा कुछ सेफ है और मेरे लॉकर में है, डोंट यू वरी. तो हम वापस गए, जाके हमने उनको कॉल की, डोंट वरी सब सेट है, और गार्ड्स को हमने ज़रा थोड़ा बता दिया कि ये बात है। खैर उमर साहब को चैन नहीं आया, वो पहुँचे वहाँ पे और सारी रात वो फिर वहाँ पे रहे, सिक्योरिटी की, और सुबह बैंक में गया। सो वो बंदा जो कि अरीफ खान था, वो कहीं ट्राइबल एरिया का रहने वाला था, केपीके से आगे जो जगह हैं सारी, he could have taken the bag, वो जा सकता था वहाँ से ले जाके। तो व्हाट ही शोज, उसने कहा ये मेरे नहीं है, ईमानदारी ये है, इंटेग्रिटी ये है कि मैं ये बैग ना लेके जाऊँ, और वो नहीं लेके गया। सो शॉर्टकट से ज़िंदगी नहीं बन सकती, कंसिस्टेंसी से ज़िंदगी बन सकती है, हार्ड वर्क से ज़िंदगी बन सकती है, सच बोलने से ज़िंदगी बन सकती है, अपने ऊपर ट्रस्ट करने से ज़िंदगी बन सकती है, और फिर ही लोग आपके ऊपर ट्रस्ट करेंगे, फिर ही ज़िंदगी बनेगी, फिर ही आपका बॉस, आपका सीनियर, आपका कुलीग, आपका एम्प्लॉयर आपके ऊपर ट्रस्ट करेगा, आपके मोहल्लेदार आपके ऊपर ट्रस्ट करेंगे, फिर ही मोहल्ले के बुज़ुर्ग भी आपको दुआएं देंगे तो आप बेहतरी की तरफ जाएंगे। आपके वालदैन, वालदैन तो बेचारे हर हालत में दुआ देते हैं, लेकिन फिर भी आप देख लेना एक ही फैमिली में अगर पांच बच्चे छः सात हैं एक ही माँ के बच्चे, तो कुछ बहुत kamyab होते हैं। माँ के दिल से भी अच्छे बच्चे के लिए ज़्यादा दुआ निकलती है। सो, इसलिए integrity matters in every event of the life. सही है। नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो वो आप सब ने बहुत अच्छे तरीके से उसके ऊपर सुन रखा है। What is intent? मेरे जहन में बड़ी स्पीड से एक चीज़ आती है जो कि हम अक्सर सुनते हैं अपनी लाइफ में। कुरान की एक आयत आती है, इन्नमल अमालो बिन्नियात। इन्नमल अमालो बिन्नियात क्या मतलब है? अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। सो इंटेंट क्या है, नीयत क्या है? अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। सो इंटेंट क्या है, नीयत क्या है, ये सोचने समझने की ज़रूरत है हमें ज़िंदगी में कि नहीं है। क्या ख्याल है भाई? अगर नीयत अच्छी है, अगर नीयत अच्छी है, अगर इंटेंट सही है तो क्या होगा? तो बेसिकली अमाल कबूल हो जाएंगे। ठीक है। अगर नीयत अच्छी नहीं है, सिर्फ बॉस को दिखाने के लिए जाके नमाज पढ़ते हैं, तो फिर इंटेंट क्या है? बॉस देख ले मैं नमाजी हूं, तो फिर नमाज, बॉस है कौन एक्चुअली, होना कौन चाहिए बॉस, और मान किसको लिए है? बॉस तो अल्लाह है। तो नमाज किसके लिए पढ़नी है? अल्लाह के लिए। इस बॉस के लिए तो नमाज नहीं पढ़नी, सॉरी सर बॉस जी, इस बॉस के लिए तो नमाज नहीं पढ़नी। क्या ख्याल है? सो इंटेंट के ऊपर सारी बातें ख़त्म होती हैं। इन्नमल अमालो बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। सो आपके अंदर जो इंटेंट है, आप जिसने अंदर से हैं, जितने अंदर से हैं, your internal cohesion, your internal cohesion matters. क्योंकि जो जो आप अंदर से होंगे वो बाहर कहीं ना कहीं तो निकल के आएगा, वो कहीं ना कहीं अजान तो होगा। मेरी एक दोस्त से एक बात हो रही थी, मैंने कहा जी मुझे ये बताएं कि बंदा एक गलत काम करता है, उसकी रिकवरी हो सकती है। तो उसने कहा ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, जो हम 4 Cores of Credibility के पढ़ रहे हैं, तो ये एक बुक है स्पीड ऑफ ट्रस्ट, तो उसके अंदर ये सारी रिकवरी के प्रोसेस भी लिखा हुआ है, कभी मौका मिले ज़रूर पढ़ लीजिएगा। सो, उसका एक तरीकाकार है, इंटरवेंशन का तरीकाकार है कि उसके साथ कैसे कैसे काम करना है, कौन कौन से उस पर चेक्स लगाने हैं, कौन कौन सी गाइडेंस और इंटरवेंशन उसको प्रोवाइड करनी है। सही है। तो उन्होंने बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात की। हमारे एक साथी साथ बैठे थे, उन्होंने कहा जी अगर किया तो वो अगले दिन पकड़ा क्यों नहीं जाता? तो उन्होंने कहा क्या मतलब पकड़ा नहीं जाता? तो उसने, उसने आगे से जो सवाल किया, मैंने कहा ये सोच रहा होगा सिस्टम क्यों नहीं पकड़ता, तो सिस्टम भी पकड़ लेता है बंदे को। उसने सवाल किया कि यार हम, हमारा यकीन तो अल्लाह पे है ना, अल्लाह उसको एक्सपोज क्यों नहीं कर देते? सो वो बड़ी उन्होंने इंटरेस्टिंग जवाब हमारे साथी ने दिया है। उन्होंने कहा कि अल्लाह भी कोई एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा मौका देते हैं, लेकिन उसके बाद बिल्कुल नहीं देते, तो फिर वो बंदा पकड़ा जाता है। सो इंटेंट गलत है और आप फ्रॉड पे फ्रॉड करी जा रहे हैं, छोटे पैमाने पे करते करते फिर एक हौसला भी बढ़ जाता है ना, फिर आप बड़ा करते हैं, फिर क्या होता है, फिर आप पकड़े जाते हैं, फिर आप दुनिया में ही रुसवा होना शुरू हो जाते हैं। तो हमें अपना इंटेंट ठीक करने के लिए क्या करना पड़ेगा? आपका ट्रस्ट कब कायम होता है? आपका मोटिव ठीक है। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल हम अपने दोस्त को एक मशवरा देते हैं, हम अपने दोस्त को ये मशवरा देते हैं कि यार, अब ये मशवरा किसी भी तरह का हो सकता है, यार तुम ग्रेजुएशन कर ली है, तुम मास्टर्स के लिए बैरून मुल्क किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में मत जाओ, तुम इधर ही रहो, मेरी तरह गले सड़ो। अंदर ये होता है, क्या होता है? अंदर ये होता है, ठीक है, और तुम्हें आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है यार, तुम इधर मेहनत करो, इंशाल्लाह इधर ही, इंशाल्लाह वाला लफ्ज़ तो खैर बड़ा सीरियस है, वो अगर यूज़ कर लिया तो फिर तो अच्छी बात ही कर रहे होंगे, तो तुम kamyab हो जाओगे, कोई मसला नहीं है। इंटेंट ये है, इंटेंट का मसला है, इंटेंट ये है कि यार ये मुझसे आगे ना निकल जाए, तो इसका मतलब ये है कि आप सही मशवरा नहीं दे रहे। लेकिन, लेकिन सही मशवरा इस तरह का भी हो सकता है कि वो कहता है जी मैं तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता कहीं जाने का, फिर आप उसको मशवरा दे रहे हैं और दिल से दे रहे हैं, यार मिल के मेहनत करेंगे इंशाल्लाह kamyab होंगे, और इधर भी बड़ा कुछ रखा हुआ है, बाहर क्या रखा हुआ। अब आपकी इंटेंट फ़र्क है। Depends what is your inner side. अगर आप अंदर से गलत सोच रहे हैं और ज़ुबान से डिफरेंट है, तो फिर आप ये ना सोचें कि मेरी इंटेंट ठीक है। सो इंटेंट जो है ना वो गलत होने से सब कुछ गलत हो जाता है। कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं है, कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं है। और जिस इंसान की इंटेग्रिटी कंप्रोमाइज़ हो और जिस इंसान की इंटेंट कंप्रोमाइज़ हो, उसका करेक्टर बिल्ड नहीं हो सकता। जो मर्जी दुनिया में कर लें उसका करेक्टर बिल्ड नहीं हो सकता। सो इंटेग्रिटी और आपका जो इंटेंट है, दोनों चीज़ें की बेसिस क्या है? करेक्टर। दोनों मिल के क्या बनती हैं? आपका करेक्टर बनता है। इंटेग्रिटी एंड इंटेंट दोनों मिल के क्या बनते हैं? आपका करेक्टर है। सो आपको अपने करेक्टर को ठीक करने के लिए दो काम ज़िंदगी में बड़े ज़रूरी क्या करने पड़ेंगे मौलाना साहब? आपको अपनी इंटेग्रिटी को प्रूव करना पड़ेगा। और इंटेग्रिटी कब प्रूव होगी? जब आप सच बोलेंगे, जब आप दयानतदार होंगे, जब आप ईमानदार होंगे, जब आप दिए गए रास्ते पे चलेंगे। यही तरीका है ना, और तो कोई तरीका नहीं हो सकता कि कोई और हो सकता है। ठीक है, अब बहुत सारे हम में से दोस्त ये भी सोच सकते हैं कि यार वो फलां जो है वो तो सबसे अमीर आदमी है, वो तो रोज़ फ्रॉड करता है, वो तो रोज़ टैक्स चोरी करता है। पूछ होगी, उसकी भी होगी, ये नहीं हो सकता कि नहीं होगी, किसी ना किसी तरीके से होगी, कहीं ना कहीं होगी, यहाँ नहीं दुनिया में होगी। वैसे तो मेरा यकीन है दुनिया में हो जाती है, अल्लाह के यहाँ जाके तो होगी। फिर वो रोए पीटेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, किन के लिए कर रहा हूँ। और जो उसने वो पैसा खर्च किया उसका कसूर नहीं है, जिसने वो पैसा बेईमानी से कमाया हुआ है, इंटेग्रिटी कंप्रोमाइज़ करके कमाया हुआ है, गलत इंटेंट इस्तेमाल करके कमा के अर्न करके अपने बच्चों को दिया, जो बच्चा इस बच्चे ने इस्तेमाल बाद में आपके किया आपकी दौलत को, उसका कसूर नहीं है। कसूर किसका है? जिसने वो गलत काम किए हैं, जिसने फ्रॉड करके लोगों का हक मार के पैसे कमाए हैं, कसूर किसका है? उसका है।
आने वाली नस्ल का कसूर नहीं है, वो आप दे गए उसको, अपनी आकबत ख़राब करके दे गए हैं, उसका कसूर। सो, कामयाबी जो है ना, उसके कामयाबी क्या है बता सकते हैं कोई दोस्त एक मिनट के लिए?
अपने गोल्स को अचीव कर लेना।
सेटिस्फैक्शन।
बिल्कुल ठीक, अकम्पलिशमेंट। और कामयाबी टेम्परेरी भी हो सकती है, कामयाबी और टेम्परेरी कब होगी? कामयाबी टेम्परेरी कब होगी?
तभी होगी जब इंटीग्रिटी और इंटेंट नहीं है।
कामयाबी टेम्परेरी उस वक्त जब आपका इंटेंट ख़राब होगा, जब आप इंटेग्रिटी से किसी चीज़ को हासिल नहीं करेंगे तो फिर कामयाबी टेम्परेरी होगी। और अगर आपने ज़िंदगी के सारे असूलों को मद्देनज़र रखा, अगर आपने जो भी काम किया है, जो भी उसके रूल्स एंड रेगुलेशन थे उसके मुताबिक काम किया, तो क्या होगा? Success परमानेंट होगी। ऐसे ही है ना? क्या नाम है आपका? शहजाद साहब, ऐसे ही है ना? So what is the difference? Difference is the character. What is the difference? Difference is character. So character हमने कहा किन दो चीज़ों से बनता है? इंटेग्रिटी और इंटेंट से बनता है। ठीक है। अच्छा, अब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आ गई। अगला क्या है? Capabilities. बंदे में बड़ी इंटेग्रिटी है, रिसोर्स में बड़ी इंटेग्रिटी है, मैं इंटेग्रिटी की हाइट को छू गया हूं, फॉर एग्जांपल ये दोस्त मेरे हाइट को छू गए हैं, मैं छू गया हूं, लेकिन मेरा इंटेंट और साथ साथ मेरा इंटेंट भी बहुत अच्छा, मेरा इंटेंट भी बहुत अच्छा। मुझे ये बताएं कि जब मैं ये आप समझते हैं यार डॉक्टर बड़ा ईमानदार है, डॉक्टर बड़ा ईमानदार है, डॉक्टर अजान के वक्त काम छोड़ देता है, हर वक्त नमाज पढ़ने फ़ौरन चला जाता है, ठीक है, डॉक्टर पूरी नमाज पढ़ता है, हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ता रहता है, हर वक्त अल्लाह तौबा करते रहते हैं डॉक्टर साहब, ठीक। डॉक्टर आपको एडवाइस भी अच्छी करते हैं, इंटेंट भी बड़ा अच्छा है, इंटेंट भी बहुत अच्छा है, लेकिन डॉक्टर कॉम्पिटेंट नहीं है, डॉक्टर कैपेबल नहीं है, तो जब वो आपके हार्ट की सर्जरी करेगा तो क्या करेगा? आपको मार देगा। सो फिर आप क्या करेंगे? आप उस डॉक्टर के पास जाएंगे? सो आपको इंटेग्रिटी के साथ साथ Credible होने के लिए क्या करना पड़ता है? When you will be creditable, कि आपको इंटेग्रिटी के साथ अच्छे इंटेंट के साथ क्या करना पड़ेगा? कैपेबल होना पड़ेगा। कैपेबल होने के लिए आपको क्या क्या काम करने पड़ेंगे जिंदगी में? सबसे पहले आपको कैपेबल होने के लिए क्या करना पड़ेगा?
आपने फरमाया हार्ड वर्क करना पड़ेगा, ठीक है,
स्पेसिफिक नॉलेज उससे रिलेटेड
बिल्कुल सही। आपके पास स्किल चाहिए आपको ज़िंदगी में, क्या चाहिए? जिस भी प्रोफेशन में आपको हैं उससे सबसे पहले आपको देखें टैलेंट क्या है बेसिकली। टैलेंट तो जब बच्चा पैदा होता है कहते हैं पहले दो साल में टैल उस वो काफ़ी सारी चीज़ें सीख लेता है। और टैलेंट बेसिकली कोई लोग कहते हैं ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। टैलेंट जो है वो क्या है? नेचुरल है, इनबिल्ट है।
इनबिल्ट है।
लेकिन मुझे ये बताएं आप कि ऐसा हो सकता है कि बंदा बड़ा टैलेंटेड है, ना उसमें कोई स्किल है, ना हार्डवर्क है, ना कोई और एटीट्यूड है, ना करेक्टर है, और एक दूसरा बंदा है उसमें ये सारी चीज़ें टैलेंट नहीं है था, अब कौन आगे निकलेगा? दूसरा बंदा निकलेगा आगे।
सारी चीज़ें हैं लेकिन थोड़ा बहुत टैलेंट अगर है तो ज़्यादा टैलेंट वाले से आगे निकलने के चांस ज़्यादा हैं।
टैलेंट वाले के चांसेस ज़्यादा हैं, लेकिन टैलेंट तो नेचुरल है, सो टैलेंट तो बिल्ड शायद उतना बड़ा ना किया जा सके, लेकिन टैलेंट के साथ बाकी इंग्रेडिएंट्स बहुत बड़े हैं। जितना मर्जी टैलेंट हो, अगर वो हार्ड वर्कर नहीं है, अगर वो स्किल डेवलप उसकी नहीं हुई प्रॉपर, ऐसा ही है ना, और अगर वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, और तो क्या होगा बेसिकली, उसका पॉजिटिव एटीट्यूड बंदे का नहीं है तो क्या होगा, दूसरे बंदे उसको पीछे छोड़ देंगे। Only talent is not enough. So आपको क्या करना पड़ेगा बेसिकली, स्किल्स के ऊपर काम करना पड़ेगा, एटीट्यूड के ऊपर काम करना पड़ेगा, नॉलेज लेना पड़ेगा आपको। आप कई दफ़ा देखते हैं अपने मोहल्ले में इधर उधर कि यार बच्चा बड़ा समझदार है, टैलेंटेड है, लेकिन अगर उसने नॉलेज ही नहीं हासिल किया, स्किल्स ही डेवलप अपनी नहीं की, हार्डवर्क नहीं किया, या उसको मौका नहीं मिला, तो वो क्या करता है, पीछे रह जाता है, पीछे रह जाता है ना।
वो सोर्सेज नहीं थी उसमें।
उसके पास सोर्सेज भी, वैसे आपस की बात है, इस पर भी बड़ी डिबेट है कि हम कहते हैं कि जी सोर्सेज नहीं थे। सोर्सेज को मोस्टली लोग कहते हैं एक्सक्यूजेज हैं। क्या कहते हैं? उसकी एक लाइफ के एक ख़ास हिस्से तक बहुत ज़रूरत है, उसके बाद ज़रूरत नहीं है। मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं, वो उनको पूछो ना कि यार क्या किया हुआ है, सर मैंने एफ ए किया हुआ। अच्छा, पोजीशन तो मेरे पास ग्रेजुएट की है, आपने ग्रेजुएशन क्यों नहीं की, आपने तो आज से आठ साल पहले इंटरमीडिएट किया था। सर वो पैसे नहीं थे, सर वो घर के हालात बड़े ख़राब थे। अच्छा आठ साल क्या करते रहे हो? सर मैंने कुछ नहीं किया। अच्छा भाई आठ साल फिर आपने क्यों कुछ नहीं किया? तो आठ साल में ना आपने पढ़ा है ना आपने काम किया, तो आप घर पे बैठे आराम फरमा रहे थे। सो बेसिकली जो मर्ज़ी आप कर लें, जितना मर्ज़ी ज़िंदगी में आप kamyab हो लें, बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं आपके साथ जो लोगों के ना माँ थे ना बाप थे, लेकिन पढ़े हैं, मेहनत की है उन्होंने और बहुत आगे निकले हैं। सही है। और आपको मेहनत करके ही कुछ हो सकता है। मैं आपको एक हम मैं एक कंपनी के बहुत बड़े, जो कि ग्लोबल डायरेक्टर हैं अब कंपनी के, बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है, मैं नाम नहीं लेता, उनके जो डायरेक्टर सेल्स तब होते थे, मेरी उनके साथ पाकिस्तान के मुलाकात हुई। पाकिस्तान की सबसे बड़ी एफएमसीजी कंपनी है दुनिया की, बल्कि तकरीबन टॉप कंपनीज में जो पांच होंगी उनमें उनका नाम है। सो यूनिलीवर के वो एक डायरेक्टर थे, तो वो पता चला कि जी वो इंटरमीडिएट करके किसी कंपनी में आए थे, उन्होंने ऑर्डर बुकिंग का काम शुरू किया था, या शायद इससे भी पीछे स्टेज पे वो आए थे उनके पास। वहाँ पे उन्होंने ग्रेजुएशन की, फिर वो मैनेजर बन गए डिस्ट्रीब्यूशन के, सुपरवाइज़र बनने के बाद मैनेजर बन गए। उसके बाद उन्होंने उस कंपनी में टेरिटरी एग्जीक्यूटिव बने, फिर एरिया मैनेजर बने, फिर रीजनल मैनेजर बने, फिर पाकिस्तान के डायरेक्टर बने, फिर वो टर्की के डायरेक्टर बने, फिर वो एक बहुत बड़ी एक उनके पास अब एरिया है जिसमें काफ़ी सारी कंट्रीज़ आते हैं, तो उनके वो वहाँ पे डायरेक्टर हैं। सो बेसिकली ये तो नहीं हो सकता कि आपके पास सिर्फ रिसोर्सेज हों फिर ही आप kamyab हो सकते हैं। सो kamyab तो मेहनत से ही होना है, kamyab तो नॉलेज सीख के होना है, kamyab तो आपने कैसे होना है, हार्डवर्क करके होना है। kamyab तो कुछ जान मार के, मेरे एक सीनियर थे वो कहते होते थे कि अगर आप सुबह रोज़ मेहनत करने निकले हैं, मेहनत पढ़ने की भी हो सकती है, साथ जॉब की भी हो सकती है, साथ अगर आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं तो सर्विस देने की मेहनत हो सकती है। अगर शाम को जब आप घर गए, आप पूरी तरह से, जिसको सैर होके थकना कहते हैं, वो अगर थके नहीं हैं और आपकी टांगों में दर्द नहीं हो रहा, तो इसका मतलब आपने मेहनत नहीं की। टांगों में दर्द किसी और वजह से भी हो सकता है, लेकिन आप अगर मेहनत करके जाएं और आप बिल्कुल इतने थक जाएं कि आपको पता है कि ये जो दर्द हो रहा है, मेरी टांगों में जो पेन हो रही है, ये मेरी आज की मेहनत से हो रही है, तो कोई बात नहीं, मैं सोऊंगा ठीक हो जाऊंगा, और वो वाली दर्द सोने से ठीक भी हो जाती है। और कोई दर्द हो तो ज़ाहिर है उसके लिए मेडिसिन लेनी पड़ती है। सो कहने का मतलब ये है कि जब तक आप ज़िंदगी में हार्ड वर्क नहीं करते तब तक Kamyab नहीं होते। फिर आपको ऑब्वियसली ज़िंदगी में कैपेबल होने के लिए एक और इंग्रेडिएंट है, थोड़ा स्टाइलिश भी होना पड़ता है। जब आप मेहनत करेंगे, आपको इनकम आएगी, तो फिर आप साफ़ सुथरे धुले हुए कपड़े पहनेंगे। मैं नए कपड़ों की बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ जो भी कपड़े अवेलेबल हैं, मैं ब्रांड के कपड़ों की बात नहीं कर रहा। आपने पैनोरामा से लिए हैं, आपने शर्ट एंड टाई से लिए हैं या कहीं और से लिए हैं, शर्ट आपने जहाँ से भी ली है या या लंडे से ले ली है, साफ़ सुथरी धुली पहने, बस ठीक है। यही एक तरीकाकार होना चाहिए ज़िंदगी में आगे जाने का। So style also matters. So कितनी चीज़ें अभी तक हमने की हैं, कोई रिपीट कर सकते हैं?
तीन।
Integrity, integrity sir, intention,
ऊंचा बोलें।
Capabilities.
Capabilities.
Capability. So capability कितनी इंपॉर्टेंट है? कैपेबिलिटी में मैं छोटी सी अपनी भी एग्जांपल दे देता हूँ। मैंने इस कंपनी को as head of finance join किया था और मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं इस कंपनी का डायरेक्टर बन जाऊँ, ठीक। लेकिन मेरी एक सोच ज़रूर थी कि मैंने मेहनत करनी है, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा सीखना है ज़िंदगी में, मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अपनी स्किल डेवलप करनी है, मैंने हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा करना है, मैं करता था, ठीक। लोग पाँच पौने पाँच बजे साढ़े चार बजे अपने बैग बंद करते थे और घर जाने की तैयारी करते थे। मैंने कभी सोचा नहीं था रात को आठ बजे भी अपना बैग बंद कर लूँ। मैं बैठ के मेहनत करता था, काम करता था। मेरे असिस्टेंट जो हैं वो भाग जाते थे और मैं मेहनत करता था, तो मैं सीएफओ बन गया कंपनी का, सही। सीएफओ के बाद जब पहली चॉइस आई कि आप जीएम बन जाएं कंपनी के, वो मुझे मिली कि आप करें। बाखुदा मैंने नहीं सोचा हुआ था मैं जीएम बन। सीईओ ने मुझे कहा कि जी आप ज़रा देखें जाके काम को। फिर जब आपने मेहनत की होती है ना, जब आपने हार्डवर्क किया होता है, जब आपने आपने अपना नॉलेज इम्प्रूव किया होता है, जब आपने अपनी स्किल डेवलप की होती है, तो फिर आपको कोई और काम बड़ा दिया जाता है, वो भी आराम से हो जाता है। उसके लिए आपको इधर उधर भागना ज़्यादा नहीं पड़ता। भागना पड़ता है, उसको भी सीखना पड़ता है, काम को लर्न करना पड़ता है ना। जो भी आपको असाइनमेंट मिले उस पर आपको फोकस करना पड़ता है, उसकी सारी निटी ग्रिटी समझनी पड़ती है ना। तो वो फिर जब आपने पहले सही काम किया वो बाद में भी सही हो जाता है, सही है। फिर मैंने वहाँ से कंपनी को बड़ी मेहनत कोशिश की करने की, तो मैं ज़ाहिर है मैं अकेला तो नहीं हो सकता, मेरी टीम थी सारी, सारे मिल के करते थे। तो हम कंपनी को एक और लेवल पे ले गए, फिर और लेवल पे ले गए। तो कंपनी ने फिर कहा कि यार इसको डायरेक्टर भी बना दो, शायद ये बंदा मेहनती है। सो ये नहीं हो सकता, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मैं डायरेक्टर भी बन जाऊँ, बिल्कुल नहीं सोचा था। अब मैं बोर्ड पे हूँ कंपनी के। सो मैं आपको कहना ये चाह रहा हूँ, इस तरह की हज़ारों लाखों करोड़ों मिसालें हैं कि जिन लोगों ने मेहनत की और वो kamyab हुए हैं। मैं तो कुछ भी नहीं, मेरी तो कोई मिसाल बनती भी नहीं है। सो, हमें ज़िंदगी में क्या करना है, सबसे ज़रूरी बात, सबसे पहले हमें अपनी इंटेग्रिटी शो करनी है, फिर अपना इंटेंट ठीक रखना है, फिर बल्कि इंटेग्रिटी पे मैं कहूँगा प्रैक्टिस करनी है, ठीक है।
Capabilities.
उसको मनो अन जो इंटेग्रिटी के असूल अभी डिस्कस हुए हैं वो करने हैं, और फिर इंटेंट आपका इन्नमल अमालो फिर नहीं याद। सो Capabilities जो है अगर किसी में हो, मैं अपनी टीम को एक एग्जाम्पल देता हूँ हमेशा, मैं उन्हें कहता हूँ कि यार देखें, ये मुमकिन नहीं है कि आपने कोई काम सीख लिया है, ये मुमकिन नहीं है किसी, किसी आपकी असाइनमेंट के ऊपर या जो जॉब प्रोफाइल है उस पर आपकी कमांड हो जाए और आप उससे बेहतर परफॉर्म करने वाले अगली पोजीशन के काबिल हों, ठीक है, उससे ज़्यादा रिस्क के काबिल आप हों, क्योंकि आपकी मेहनत आपको बता रही है और आपके इर्द गिर्द वालों को भी बता रही है। तो मैं उनको कहता हूँ कि पहला चांस ये है जो आपकी करंट ऑर्गेनाइजेशन है वो आपको पिक कर लेगी। क्या कर लेगी? पिक कर लेगी। दूसरा चांस क्या है? दूसरा ये है कि वो आप कहीं और ऑर्गेनाइजेशन में चले जाएंगे, वहाँ पे आप वो पोजीशन आसानी से हासिल कर लेंगे और उस पोजीशन को आसानी से परफॉर्म भी करेंगे। ये क्यों होता है? एक इंसान बैठे होते हैं यहाँ पे जो कि ये डिसीजन मेकिंग सारी कर रहे होते हैं, एक डिसीजन नेचर से आ रहा होता है, तो बड़ा डिसीजन कौन सा है? नेचर का डिसीजन बड़ा है। सो डिसीजन आपके हक में आना है जब आपने मेहनत करनी है, जब आपने ये या जब आप क्रेडिटेबल हो जाएंगे। So what is last section? Last section is results. Results matters. Result कब आएगा? जितनी चीज़ें हमने, आप हार्ड वर्क करें, आप अपनी स्किल डेवलपमेंट कर रहे हैं, आप अपना टाइम जितना चाहिए उससे ज़्यादा दे रहे हैं। मैंने हमेशा उन लोगों को kamyab होते देखा है जो आठ घंटे पे नज़र नहीं रखते, जो ऑर्गेनाइजेशन को अगर आठ घंटे चाहिए तो दस देते हैं, मेहनत करते हैं, ज़्यादा काम। वो शाह साहब एक एग्जाम्पल नहीं दे, देते होते दर्जन तेरह वाली, सो वो सब ने सुनी होगी शायद आप में से। तो वो दर्जन तेरह वाली कहानी है कि ऑर्गेनाइजेशन में आप दर्जन तेरह वाला काम करें, आप एक घंटा ज़्यादा लगाएं काम करें। इसी तरह पढ़ते हुए जब आप स्टडी करते हैं अपनी, या आप कोई और बुक पढ़ रहे हैं या अपना नॉलेज स्किल बढ़ा रहे हैं, तो अगर आपने एक घंटा रोज़ सोचा हुआ तो क्या करें, दो घंटे दें, डेढ़ घंटा दें। दर्जन तेरह यहाँ भी अप्लाई करें शाह साहब वाली।
सही है? सो, जब जब आप किसी चीज़ में ज़्यादा मेहनत करेंगे, ज़्यादा टाइम देंगे, तो उसका रिज़ल्ट हमेशा अच्छा आएगा, बेहतर आएगा, आपके हक में आएगा। ये नहीं हो सकता कि उसका रिज़ल्ट अच्छा ना आए, ये पॉसिबल नहीं है। क्या ख्याल है? सो, अच्छा, रिज़ल्ट के बारे में ये नहीं है कि आप कोई रिले रेस दौड़ी है तो आपने एक दफ़ा रिज़ल्ट दे दिया, या आपने कंपनी में एक क्वार्टर में आपने सेल्स तीन महीनों में या चार महीनों में, तीन महीनों में आपने सेल्स 120 परसेंट अचीव कर ली और आप बल्ले बल्ले जी मैंने तो बहुत बड़ा रिज़ल्ट दे दिया, और अगले महीने में बाकी सारे आपसे ऊपर बैठे हुए हैं, आप 80 परसेंट पे बैठे हुए हैं, और अगले पूरे क्वार्टर में आप 90 80 परसेंट पे बैठे हैं, बाकी सारे 120 परसेंट पे बैठे हैं। तो क्या ये रिज़ल्ट ठीक जा रहा है आपका? सो रिज़ल्ट में कंसिस्टेंसी चाहिए। क्या चाहिए? कंसिस्टेंसी चाहिए। तो कंसिस्टेंट रिजल्ट्स मैटर्स। क्या है? Consistent results matters. तो रिजल्ट आपने क्या कैसे देने हैं? कंसिस्टेंट देने हैं, और आपने प्रूफ करना है मैं अच्छा था, मैं अच्छा हूँ और मैं अच्छा रहूँगा। आपने बताना है अपनी हार्डशिप से कि मैं ये कर सकता हूँ। सो आपकी परफॉर्मेंस जो है वो कंसिस्टेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना क्या होगा, आपकी आप क्रेडिटेबल नहीं रहेंगे। वरना क्या होगा, आप क्रेडिटेबल नहीं रहेंगे। आपकी इंटेग्रिटी अच्छी है, आपका इंटेंट ऑन टॉप है, आपके रिजल्ट्स अच्छे नहीं हैं, आपकी performance up to the mark नहीं है, तो क्या होगा, you will not be creditable. सही है? सो क्रेडिटेबल कब होंगे? क्रेडिटेबल होने के लिए आपको बेसिकली कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। क्या करना पड़ेगा? कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस कब आएगी? जब आप रोज़ सीख रहे होंगे, जब आप रोज़ के टास्क रोज़ पूरे कर रहे होंगे, जब आपने जो गोल एम्बिशन सुबह सेट किया है वो शाम को पूरा करके जाएंगे, और शाम को जो पर्सनल गोल्स और एम्बिशंस हैं वो पूरा करके सोएंगे, फिर ही होगी ना। अल्लाह के सामने हमारी Credibility कब होती है? जो हम हम एक नमाज का ही ले लेते हैं। अगर हम पांच नमाज़ें पढ़ेंगे तो होगी, अगर चार पढ़ेंगे तो फिर शायद नाइन्टी परसेंट अचीवमेंट हुई, तो फिर Credibility नहीं आएगी। तो क्या करना पड़ेगा? नमाज़ें पांच ही पढ़नी पड़ेंगी। सही है?
चलो कभी कोई हो जाती है गलती कोताही ऊपर नीचे, लेकिन वो आदत ना बन जाए, वो रूटीन ना बन जाए। Am I right? सो हमें क्या करना पड़ेगा, रिजल्ट्स शो करने पड़ेंगे। और जो हमें अब देखें, ये पिक्चर देख रहे हैं सारे दोस्त, ये बंदा क्या कर रहा है,
मल्टीटास्किंग।
ये मल्टीटास्किंग कर रहा है, फोन भी सुन रहा है, फाइल भी पकड़ी हुई है, टाइप भी कर रहा है। ये नहीं है कि ये कर रहा है, वो बता रहे हैं कि एक बंदा कितना कुछ कर सकता है, ठीक है। उसके जहन में चल रहा है कि यार ये सारे काम मैंने निपटा के जाने हैं, शाम को रिजल्ट दे के जाने हैं।
पहला बंदा देखा है चार बाजुओं वाला सर,
हाँ जी, क्या कह रहे हैं?
चार बाजुओं वाला।
सो वो बेसिकली चार बाजू से काम चलती है। वो कहते हैं ना मजाक में मेरी चार आंखें हैं, मुझे सब पता है। सो बेसिकली चार आंखें तो नहीं होती ना, महा मुहावरा है ना, वो कहावत बनी हुई है ना। सो बेसिकली उसको पता है मेरे राइट लेफ्ट आगे पीछे हो क्या रहा है। और ये ये भी अल्लाह का दी हुई एक सलाहियत है।
लेकिन सर एक ही काम एक वक्त में पूरी तवज्जो से होता है, मल्टी मल्टीटास्किंग करते हैं।
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि वो कर रहे हैं सारे काम, मैं कह रहा हूँ मल्टी टास्कर का मतलब ये है कि उसने सुबह शायद फाइनेंस मैनेजर ने बैंक से पेमेंट क्लियर करानी थी, वो भी करा दी, ठीक है।
नहीं मैं जी जी।
उसके बाद उसने शाम की कलेक्शन भी क्लियर करानी थी, वो भी करा दी। डे टाइम पे उसने कुछ चीज़ें फाइनलाइज करा के चेक वेरीफाई करनी थी, वो भी कर दी, ठीक है। फिर उसने कुछ टैक्स की वेरिफिकेशन करनी थी, वो भी कर ली। फिर उसने कुछ टैक्स के नोटिस आए हुए थे, उसको कंसल्टेंट के साथ डिस्कस करना था, रिप्लाई करना था, वो भी कर लिया। बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, वो कहते हैं एक काम कर लिया आज के लिए बहुत है, यार मेरा तो बिल्कुल जहन थक गया, मैंने जो आज सुबह वाला काम किया ना दो घंटे, भाई अगले छः घंटे भी तो काम करने हैं ना। सो आज के दौर में तो वैसे ही मुझे ये बताएं कि आप आठ घंटे काम करके ज़िंदा रह सकते हैं? मुझे तो नहीं लगता कि रह सकते हैं। अच्छा, ये ये ना अब थोड़ा जो ग्लोबल डिफरेंस है वो दूर होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। पिछले दिनों में एक हादसा हुआ है, वो जो बोट वाला हुआ है, तो उसमें कितने लोगों ने जाने दी? I was surprised कि कुछ लोग उसमें से 3.5 मिलियन रुपीस, 4 मिलियन रुपीस दे के गए हुए थे। चार मिलियन से यार चार फोटोकॉपी मशीनें लग जाती हैं, और उन वो उसमें शॉप का rent, advance, security, everything can be paid, और जो रिम शेम पूरा रॉ मटेरियल चाहिए होता है वो भी सारा इक्विपमेंट पूरा हर चीज़ हो सकती है वहाँ पे। यानी महीने का स्टॉक ला के भी रख सकता है हर शॉप पे, बंदे भी रख सकता है। और एक एक फोटोकॉपी मशीन की मैं कम अज़ कम इनकम भी कहूँ, कम अज़ कम इनकम भी कहूँ पचास हज़ार रुपये महीने की हो सकती है उसकी, सारे एक्सपेंसेस निकालने के बाद तो दो लाख रुपया। जब उसने यूरोप में जाकर मजदूरी करनी हो वो पाकिस्तान से लाख रुपये ही भेजेगा।
सो इसका मतलब क्या हुआ कि अगले दो साल की कमाई, जो कि पता नहीं अगले दो साल में उसने सेटल भी होना कि नहीं होना, वो उसने किसी एजेंट को देके बर्बाद कर दी, जान से भी गया और ख़ुद तो चला गया जान से, और पीछे वाले बेचारे पता नहीं कितनी देर डिस्टर्ब रहेंगे और हमेशा ही रहेंगे। माँ बाप को तो कभी वो गम भूलता नहीं बच्चों का।
इसकी कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, अगर मौका मिला तो मैं सुनाऊंगा।
ज़रूर।
ये पैसे पूसे कमाने का कोई चक्कर नहीं है, बात कुछ और है।
जो भी है वॉट एवर। देखें, <clears throat> हम मेरे एक दोस्त थे, वो कहते थे मुल्क से बाहर चले जाना है, मैंने मैंने इधर नहीं रहना। तो मैं उनको आगे से कहता होता था यार सारे मुल्कों में जाएंगे इंशाल्लाह, पर इधर से जाएंगे सैर करके वापस आ जाएंगे। तो ये तो कोशिश की बात है कि आप कितनी करते हैं, क्या ख्याल है? सो रिज़ल्ट आपको देने पड़ेंगे और कंसिस्टेंट देने पड़ेंगे, सही है। ये आपकी जो जो आपका लास्ट टू आपके हैं, जो लास्ट टू कौन सी हमने Capabilities बोली हैं, एक तो आप कैपेबल हों, ठीक है। लास्ट टू कोर्स कौन सी हैं, एक आप
कंसिस्टेंट रिजल्ट्स
Capabilities and result.
और आप रिजल्ट्स दें। रिजल्ट्स में जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो आप कंसिस्टेंट रिजल्ट्स दें, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दें, सही है। जैसे वो पाकिस्तान के पहले होते थे ना जहांगीर खान, एक बहुत पुरानी बात है सर आपको पता होगा, और जान शेर खान उसके बाद, वो 10-11 साल स्क्वाश चैम्पियन पूरी दुनिया के थे। कितने साल थे? 10-11 साल वो स्क्वाश चैम्पियन कंटिन्यूसली, पहले जहांगीर खान रहे, फिर जान शेर खान रहे। तो
सर पाँच सौ पचपन जहांगीर खान ने जीते कंसेक्यूटिव और चार सौ चवालीस जानशेर खान।
तो देखें चार चार सौ कॉम्पिटिशन्स, साढ़े चार चार सौ कॉम्पिटिशन्स जीते हैं, सही है। तो बेसिकली क्या हुआ है, कंसिस्टेंट थे, रिजल्ट्स दिए हैं उन्होंने, इसलिए वो वो जाके पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते रहे। ऐसा है ना। तो अगर आपने एक दफ़ा परफॉर्म कर दिया, क्रिकेट मैच में क्या होता है, एक प्लेयर आता है और वो एक मैच में डबल सेंचुरी कर जाता है और अगले दस मैच में नहीं करेगा तो क्या होगा, कहेंगे यार इसको नहीं, आ, हम ही सारे क्रिटिक करते हैं ना फिर बैठ के, हम कहते हैं इसको नहीं होना चाहिए, किसी और को लाओ यार, कहते हैं ना ऐसे। सो फिर हमें क्या करना पड़ता है, रिजल्ट भी कंसिस्टेंट देने पड़ते हैं।
कामयाबी के लिए मुसलसल जद्दोजहद ज़रूरी है।
कामयाबी के लिए मैं कहता हूँ कि हर मोमेंट पे जद्दोजहद ज़रूरी है, कोशिश हर मोमेंट पे करनी पड़ेगी।
सही है। सो अब हम आपको इंशाल्लाह टाइम देते हैं कि आप क्वेश्चन आंसर्स कर सकते हैं। क्वेश्चन कर लें, मैं उनको आंसर कर देता हूँ। आप सर कोई चीज़ एक्सप्लेन करना चाह रहे थे?
आप प्रैक्टिकली सेल्स के बंदे हैं और फाइनेंस अकाउंट्स के बंदे हैं, ऑडिट के बंदे हैं, तो आपने प्रैक्टिकली जो जो आपने सारे सफ़र में किया वही आज आपने थोड़े टाइम में बताया, जो कि बहुत बड़ा मुश्किल काम है। आपकी हर बात लंबी होती फिर आप वापस खींच के लेके आते। मैं भी सेल्स एंड मार्केटिंग का बंदा हूँ, तो इसलिए मेरा सवाल भी इसी से रिलेटेड है।
माशाल्लाह।
जब हमने सबसे आखिर में चौथा पॉइंट पढ़ा ना, ये बड़ा ज़ालिम है,
हाँ जी, सेल्स वालों के लिए खास कर।
रिजल्ट्स कमर्शियल, कमर्शियल है ये, बहुत लफ्ज़ कमर्शियल है।
जी
इस रिजल्ट्स को पाने के लिए हम इसके पीछे जो तीन फैक्टर्स थे, जहाँ से हम इंटीग्रिटी और ऑनेस्टी से शुरू हुए थे, इंटेंट पे आए थे। सेल्स एंड मार्केटिंग वालों के बारे में ये आम कहा जाता है कि ये झूठे होते हैं। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड ज़रा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, थोड़ा सख्त लफ्ज़ है, लेकिन आम लोग ख्याल करते हैं, कहते हैं ये किसी को कुछ भी किसी वक्त बेच सकते हैं अपने मफाद के लिए।
जी ठीक है,
तो उसकी रीज़न आई थिंक कि शायद रिज़ल्ट्स हैं कि हमने किसी भी सूरत में वो रिज़ल्ट प्रोड्यूस करने होते हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक जापानीज़ मल्टीनेशनल का ग्रुप मैनेजर हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले तीन साल से पैन पाकिस्तान टॉप परफॉर्मर हूँ।
माशाल्लाह माशाल्लाह, क्लैपिंग जी इनके लिए।
तो बहुत मेहनत बहुत मेहनत करनी पड़ती है और यकीन जानिए कि मैंने पूरी कोशिश किया है कि मैं इससे पीछे वाले जो लोगों के एतराज़ात होते हैं ना कि ये किसी सूरत में भी कुछ भी करके रिज़ल्ट ले आते हैं, ऐसा कुछ नहीं किया, सिर्फ मेहनत की है मैंने। लेकिन मेरा आपसे सीखने की ये सवाल है कि ऐसा क्यों है हम सेल्स एंड मार्केटिंग वालों को इंटीग्रिटी और ऑनेस्टी और इंटेंट के ऊपर प्रॉब्लम क्यों आती है?
माशाल्लाह, बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है। रिजल्ट्स, मैंने तो शुरू में कहा था रिजल्ट्स मैटर्स और कंसिस्टेंट रिजल्ट्स मैटर्स मोर। लेकिन इंटरेस्टिंगली मैं आपको एक बात बताऊं जो आपने बात की है कि सेल्स वालों पे ही इतना लोड क्यों होता है। तो मैं अपनी टीम से एक दिन बात कर रहा था, आपने खुद ही फरमाया है कि आपने अपने एक्सपीरियंस को ज़्यादा शेयर किया है, बाकी स्लाइड्स, बुक, कंटेंट आप कहीं से भी पढ़ लेंगे, वो कोई इतनी बड़ी बात मेरे ख्याल में है नहीं है। जब तक हम अपना एक्सपीरियंस और लॉजिकल चीज़ें नहीं डिस्कस करेंगे उस वक्त चीज़ों को समझ आने में ज़रा मुश्किल हो जाती है बंदों के लिए। तो मैं अपनी टीम को कह रहा था, मैं एक लीडरशिप की बुक पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने वो कह रहे थे कि leadership work for those, leadership work for those who work, leadership work for those who work, यानी कि आपके साथ काम कर रहे हैं। Leadership work for those who don't work.
Leadership work for those who don't contribute. ठीक, अब मैं, मेरे लिए बड़ी कंफ्यूजन थी इस सारी बात कि यार एक तरफ कह रहा है कि लीडरशिप किन के लिए काम करती है, जो साथ कंधे से कंधा मिला के वही वाला गोल अचीव कर रहे हैं जो आप कर रहे हैं, ठीक, और दूसरी तरफ आप उनके लिए भी काम कर रहे हैं जो आपके साथ उस गोल को अचीव करने के लिए साथ नहीं खड़े हुए,
उनको आप साथ खड़ा करना चाहते हैं।
ठीक है। एक तो खैर खड़ा कर लिया आपने सबको, खड़ा आपने सबको कर लिया जो जो ज़रूरत थी वहाँ पे, लेकिन मुझे ये बताएं कि वो एक दिन मुझे एक, मैं सेल्स टीम से बात कर रहा था, क्योंकि अभी बड़ा आपको पता है हाइपर इन्फ्लेशन है, चीज़ों की प्राइसेस गुड्स की कहाँ चले गई हैं, इंपोर्ट वाली चीज़ें तो वैसे ही काबू में नहीं आ रही, इसी तरह जो लोकल प्रोडक्शन हो रही है उसमें भी कहीं ना कहीं इंपोर्टेड इंग्रेडिएंट्स और रॉ मटेरियल लगते हैं तो उनकी प्राइसिंग बड़ी हो गई है, फिर मैन्युफैक्चरिंग बड़ी ऊपर कॉस्ट, उसकी कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बड़ी बढ़ गई है। So in all cases cost of doing business is now multiplied. ठीक, तो मैं अपनी सेल्स टीम को ये कह रहा था, जब उनसे डिस्कशन हुई तो मुझे आया, मैंने कहा यार वो मैं हमेशा लोगों को कहता हूँ कि leadership work for those who works and leadership work for those who don't contribute. तो आप मुस्कुरा रहे हैं, आपको बात समझ आ गई है कि बेसिकली मैं सेल्स टीम को अपनी को ये कह रहा था कि भाई आप, आप हैं बेसिकली फ्रंट सोल्जर्स, आप कमा के लाएंगे, जो ऑफिस में फाइनेंस वाले बैठे हैं उनकी तनख्वाहें दे सकेंगे हम, आप अर्न करके लाएंगे, सेल्स वॉल्यूम लेके आएंगे, कंसिस्टेंट रिजल्ट्स सर लेके आएंगे तो कंपनी को मार्जिन्स आएंगे, तो क्या होगा फिर बाकी जो कॉस्ट भी बढ़ रही है रोज रोज वो कॉस्ट एब्जॉर्ब होगी।
जी बिल्कुल, उसी सब
सो बेसिकली कंसिस्टेंट रिजल्ट्स इन हालात में तो और भी मैटर करते हैं। इसमें एग्जाम्पल ये फिट होती है कि हमने फॉर एग्जाम्पल हमारा ईयर है फर्स्ट जुलाई टू तीस जून, फर्स्ट जुलाई टू तीस जून, तो साल कंप्लीट हो गया बारह महीने। अब जब तीस जून हुआ तो फर्स्ट की सुबह को जब हम बैठे तो जैसे आपने कहा टॉप परफॉर्मर हूँ पाकिस्तान में, तो आपके लिए क्लैपिंग भी हुई, आपको ट्रॉफी भी दी गई, आपको रिवॉर्ड भी दिया गया, कैश बोनस भी दिया गया, ये भी कहा कि आपको ट्रिप करा दें बैंकॉक का, ऐसा होता है ना, या आपको जापान ले जाएंगे या आपको यूरोप के टूर पे भेज देंगे, ये होता है ना, सारे अवार्ड आते हैं। तो इसका ये मतलब क्या है कि सेल वाला फर्स्ट जुलाई को काम छोड़ सकता है?
So new day started. पिछली जो आपने तीस जून तक बारह महीनों की परफॉर्मेंस दी है, चार क्वार्टर्स की जो आपने परफॉर्मेंस दी है, वो पिछले साल से रिलेटेड है। First July 2023 is new year has started and it's a new day. Now again we have to perform consistently and have to be on top. सारे तो टॉप पे नहीं हो सकते, बट जो पहले टॉप पे था उससे उम्मीदें और बढ़ जाती हैं।
ज़्यादा।
सो ये पॉसिबल नहीं है, जैसे आपने फरमाया कि सेल वालों के ऊपर ही ये सारी सख्तियाँ क्यों हैं, उसकी वजह यह है उनकी जो के पी आईज़ हैं, उनकी जो टारगेट अचीवमेंट है, उनकी जो प्रोडक्टिविटी है, उनकी जो एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस है, उनकी कई इंडस्ट्री में जैसे ड्रॉप साइजेस के की बाजवर्ड यूज़ होते हैं, स्ट्राइक रेट के बाजवर्ड यूज़ होते हैं, आप भी करते होंगे।
एक चीज़ एक चीज़ ऐड करूँ, हमारे के पी आईज़ के अंदर एक फैक्टर था कि इसको आपने प्रूव करना है तो उसके ऊपर कोई स्कोर मिलना है, तो मैंने वो फैक्टर ऑलरेडी ज़ीरो पे किया हुआ था, यानी ज़ीरो से नीचे तो मैं लेके नहीं जा सकता, तो उसको मिनिमम करना था।
माइक
तो उस के के पी आई के फैक्टर के अंदर मुझे ज़ीरो पॉइंट मिले। तो मैंने जब उनसे कंसर्न अथॉरिटी से डिस्कस किया कि भाई मैंने ऑलरेडी इस फैक्टर को ज़ीरो पे रखा हुआ है, इसको मैंने डाउनवर्ड मूव करना था, तो मैं ज़ीरो से आगे कहाँ लेके जाऊँ? तो उन्होंने कहा बाजी ये तो फिर फैक्टर है, तो आपने ज़ीरो पे रखा हुआ है तो आप इसको ज़ीरो पे ही रखेंगे, इसको रिवर्स नहीं कर सकते कि मैं इसको पहले बढ़ाऊं और फिर कम करके स्कोर ले सकूं।
जी।
तो आप सेल्स एंड मार्केटिंग के अंदर तो ये भी एक बात है कि आपको अपने अगर टॉप रिजल्ट्स देने हैं तो आपको स्कोर भी कभी कभी कहीं ना कहीं छोड़ना पड़ जाता है उसके लिए।
सो बेसिकली वो वो आपके अदर उसकी जो वेटेज होती है ना बड़ी कम होती है ऐसी चीज़ों की। सो, आपके जो अदर फैक्टर्स हैं ना वो आपको शाइनिंग स्टार बनाते हैं, वो एक चीज़ नहीं बना रही होती है आपको शाइनिंग स्टार। सो आपको बेसिकली मैं वो वो जो मैं बात कर रहा था वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो सेल्स वालों पे ज़्यादा इम्पैक्टफुल है। देखें अकाउंट्स फाइनेंस में जो बंदा फॉर एग्जांपल उसने कोई लेजर रिकनसाइल करना है, शाम को अगर उसने नहीं रिपोर्ट करना तो अगले दिन कर लेगा आके, सही है ना। अगर उसकी क्लोजिंग मैटर नहीं करती उस शाम को या उस दिन में या किसी स्पेसिफाइड टाइम पे तो बाद में कर लेगा। तो सेल्स वाले का तो शाम क्लोज हो जानी है ना, उसने तो जिन कस्टमर्स को सर्विस देनी थी वो उसी को दे सकेगा। खासकर F M C G is more important, fast moving consumer goods, कि वहाँ पे तो आपने आपका जो टाइम गुजर गया वो गुजर गया, जिस क्लाइंट को आपने सर्विस कस्टमर को नहीं दी वो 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 आपके टारगेट में से उसकी क्वांटम निकल गया, आपका वॉल्यूम चला गया आपके हाथ से। तो वहाँ पे आपको आप एक स्टिक, एक किसी चीज आइटम का एक पीस भी ज़ाया नहीं होने देते सेल्स में। सो आप सेल्स वाले हैं तो सेल्स वाले बाकी दोस्तों के लिए भी काम कर रहे होते हैं, तो इसलिए मायूस नहीं होना और मेहनत करनी है इंशाल्लाह। और मैं आपको एक और बात बताऊं, कोविड में कितने लोग बीमार हुए कोविड से? घरों में जो लोग घर से पहले भी नहीं निकलते और कोविड में भी नहीं निकले, वो भी बीमार हुए, हुए ना हुए, हॉस्पिटलाइज हुए, और अल्लाह ताला सबको मगफरत फरमाए, बहुत सारे लोग दुनिया से चले गए। हुआ? सबसे कम लोग कौन बीमार हुए? सेल्स वाले कोविड से कम बीमार हो। क्यों? वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी। बात यह है, देखें वो जी इम्यूनिटी बड़ी है, फलां है, फिट है, ये है वो है, वो सारी चीज़ें अपनी जगह पे ठीक है। बड़े बड़े लोग जो फौज में कर्नल थे, जो कि बड़े फिट होते हैं, मेजर थे, उनको नहीं हुआ, उनकी डेथ नहीं हुई, उन्होंने डैमेज नहीं की अपनी सेहत, उनकी भी हुई है। जो पहलवान थे उनके साथ भी ऐसे हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? जो रेसलर थे उनके साथ भी ऐसे हुआ कि उनकी डेथ भी हुई है, बीमार भी हुए हैं, हॉस्पिटलाइज भी हुए हैं। सेल्स वाले लोग, मैं मैं अपने बंदे देखता हूँ, मेरे पास तीन चार सौ लोग हैं सेल्स में, कम से कम बीमार हुए। और मैं थक जाता था, मेरी टीम, हमारी एच आर, हमारे मैनेजर्स, हमारे सुपरवाइजर्स, पैक पूरे पूरे जो बॉक्सेस होते हैं वो देते थे उनको टिश्यूज़ के और मास्क के, वो फिर भी नहीं पहनते थे। मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त होता है, मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त होता है। तो अल्लाह मेहनत करने वाले को पसंद करता है, अल्लाह ताला मेहनत करने वाले को पसंद करते हैं, इसलिए उसको बहुत सारे अजाबों से भी बचाते हैं, क्योंकि वो बड़ी मेहनत से, बड़ी नीयत से, इंटेंट से, बड़ी इंटेग्रिटी से, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस से, हार्ड वर्क से रिजल्ट्स दे रहा होता है। तो अल्लाह ताला उसको पसंद करते हैं। तो ये कम से कम हमारे ऑफिस में सेल्स के लोग बीमार नहीं हुए। मुझे पता नहीं कितनी दफ़ा हुआ होगा, मुझे भी वैसे एक दफ़ा भी डायग्नोज नहीं हुआ। सो, मैंने एक छुट्टी नहीं की कोविड में। मैं आता था, मैं टीम से दूर खड़ा ज़रूर रहता था, ऑफिस के बाहर रहता था, अंदर नहीं जाता था, और कम्युनिकेट भी करता था, कोई दस बारह गज से कर लेता था ऊंची आवाज़ में, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक रहा। सो मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त है, वो जो आप बात कर रहे हैं। सो मेहनत भाई सेल्स वालों को तो करनी पड़ेगी, वो नहीं करेंगे तो और कौन करेगा? जी सर, और किसी का क्वेश्चन? जी सर,
जी सर मेरा सवाल ये है कि एक स्टूडेंट है तो वो कॉन्स्टेंटली पढ़ता भी है और साथ में वो जाके जॉब भी करता है, क्योंकि वो चाहता है कि मैं ख़ुद ही किसी पे डिपेंडेंट ना हूँ, इंडिपेंडेंट लाइफ गुजारूँ और अपने ख़र्चे खुद अफोर्ड करूँ। तो वो किस तरह कंसिस्टेंट रिजल्ट दे सकता है इस हवाले से, अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करना चाह रहा है और वहाँ पे दर्जन तेरह वाला हिसाब लगा ले और स्टडी में भी दर्जन तेरह वाला, तो फिर तो लाइफ उसके लिए टफ नहीं होगी उस मामले में?
वेरी गुड क्वेश्चन। मैं दर्जन तेरह एक्चुअली पता क्या है, हर लेयर के ऊपर, हर पोजीशन के ऊपर दर्जन तेरह के वैसे तो और भी बड़े मतलब हैं, वो तो एक एग्जाम्पल शाह साहब ने दी हुई है। पहला मतलब यह है कि दर्जन तेरह नौ घंटे लगा के नहीं हो सकती, आठ की बजाय नौ घंटे लगा के नहीं हो सकती, दर्जन तेरह आठ घंटे में भी हो सकती है। ठीक है, आप आठ घंटों में दस घंटों का काम करते हैं, उसको कहते हैं एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। क्या कहते हैं? एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। ईमानदारी तो ये भी है कि आप कंप्यूटर पे बैठे हैं आके सुबह नौ बजे पूरे आप दफ्तर आके हाजिरी तो लगा दी। इंटेग्रिटी ये है कि नौ बज के पाँच मिनट पे काम भी शुरू कर दिया। डिसऑनेस्टी ये है कि आपने नौ बजे आके अटेंडेंस तो थंब इंप्रेशन लगा दिया या मोबाइल से ऐप से आपने आके, क्योंकि एक्सेस हो जाती है, ऑफिस आके आपने अटेंडेंस लगा दी, लेकिन आपने काम शुरू हुई साढ़े दस बजे किया, चाय शाय पी के, अखबार पढ़ के, गप लगा के, ठीक है, कॉन्स्प्रेसी करके, लोगों की बदखोइयाँ करके, चुगलियाँ करके, उसकी टांग खींच, उसकी खींच, तो साढ़े दस ग्यारह बजे काम शुरू किया है। तो क्या ये इंटेग्रिटी तो नहीं है ना? इंटेग्रिटी ये है कि आप नौ बजे एंटर हुए हैं, हाज़िरी लगी है, अगर आपने कोई दो चार मिनट में सेटल होना है, बैठना है, वॉशरूम जाना है, चीज़ें अपनी रखनी और अपना आप काम स्टार्ट करें। सो दर्जन तेरह की जो आप बात कर रहे हैं या आप ओवर टाइम की बात कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम लगाने की, वो कम टाइम में भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स दे सकते हैं। आपका जो भी मैनेजर, जो भी सीनियर होगा, वो आपको बाखुदा सात घंटे बाद जाएगा, कहेगा जाओ पढ़ लो बैठ के, जाओ अपनी स्टडी कर लो। मेरी टीम में मेरे पास मैट्रिक पास लोग थे जो आज ग्रेजुएट हैं, मेरे पास जॉब भी करते थे, दस दस आठ आठ नौ नौ घंटे काम भी करते थे। और हम, मैंने उनको कहा था कि जो लोग ग्रेजुएट होंगे, ग्रेजुएट होने की कोशिश करेंगे, एक तो मैं उनकी फ़ीस दिलवाऊंगा कंपनी से, और मैंने दिलवाई और वो ग्रेजुएट हुए। दूसरा, जिस दिन हो गए अगले तीन से छः महीनों में जो पोजीशन मैनेजर की होगी, I promote them and I I have promoted them. ठीक, फिर हमारे मैनेजर के बाद भी एक बिजनेस हेड की जगह होती है, तो मैंने लोगों को कहा जो जो लोग मास्टर एमबीए कर लेंगे इस जॉब के दौरान में वीकेंड पे, उनको मैं बिजनेस हेड बना दूंगा। अभी कल की एग्जांपल है कि मैंने पिछले महीने एक साहब को डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजर थे, बिजनेस हेड बनाया एक यूनिट का, एक एक डिवीजन का। सो बेसिकली आप वो बंदा भी सैटरडे को कहता था ग्यारह बजे सर मैंने क्लास लेनी, सैटरडे को पूरा दिन वो ग्यारह बजे चले जाता था, क्लास लेता था, नौ बजे रात को आके बंद करा के ऑफिस चले जाता। तो मुझे उससे कोई मसला नहीं था, मुझे पता था ये काम अच्छा करता, मुझे पता था ये आठ घंटों में बारह घंटे का काम करता है, तो मुझे इसके सैटरडे के पाँच घंटे दुखते नहीं हैं। और वो एमबीए कर गया, आज वो बिजनेस हेड है मेरे पास ही है।
मुझे उसका सैटरडे को ग्यारह बजे से पाँच छः बजे तक जाना बुरा नहीं लगता था। मुझे पता था पीछे इसने टीम इतनी मजबूत की हुई है, इतने ट्रेंड किए हुए हैं, इतने रिस्पॉन्सिबल लोग बना दिए हैं, ये नहीं भी होगा तो काम चलेगा। सो, आपने बेसिकली कंफर्ट तो फिर आपकी परफॉर्मेंस से ही ऊपर होगा, ज़रूरी नहीं है कि आप ओवर टाइम लगाएं। तो स्टूडेंट जो है वो अगर मेहनत करे तो लंच टाइम कितने का होता है? लंच और नमाज एक घंटे का होता है ना। ईमानदारी से बताएं लंच कितनी देर में हो जाता है? फाइव मिनट्स, टेन मिनट्स में हो जाएगा। क्या खाना है, मतलब कढ़ाई तो नहीं बनवा के खानी ना, लंच करना है ना यार। अगर मेरी तरह का पेट हो फिर ज़रा देर लग जाती है शायद। सो, क्यों सर? <laughs> अच्छा, सो, हमें, मैंने वैसी कोट में छुपाया हुआ है। सो, कर, करना क्या है, दस मिनट में कर लिया आपने, ठीक है, दस मिनट आप नमाज पढ़ ली, दस मिनट और रिलैक्स कर लिया, नमाज वाली हिसाब पे कर लिया, आधा घंटा फिर भी है, कुछ पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते? और अगर आप कुछ पढ़ रहे हैं और काम ठीक कर रहे हैं, घंटा भी कर लेंगे तो कोई कुछ नहीं कहेगा आपको ऑफिस में। मैंने लोगों को कहा बुक्स ला के ऑफिस रखा करो। अब रिसेप्शनिस्ट ऑफिस में होती हैं, हर एक के होते हैं रिसेप्शन वाले लोग। मुझे बताएं जब फ़ोन आएगा तभी सुनेंगे ना, या कोई कंप्लेंट आई तो तभी डेटा की एंट्री सर करेंगे ना, अगर नहीं आई तो क्या हो रहा है, पढ़ लें। और आजकल तो पढ़ना ही बड़ा आसान हुआ हुआ, अपना कंप्यूटर खोल लें, अपना मोबाइल खोल लें तो पढ़ लें, अब तो कोई ऐसा मसला नहीं है। I hope I answered your question, thank you.
शुक्रिया।
Ji sir.
एक तो सर अपना नाम बता दें कंपनी का सर, और दूसरे नंबर पर यह पूछना है कि आपके पास कोई वैकेंसी है, मतलब जो स्टूडेंट्स काम करना चाहें, ये पूछना था सर।
जी। अ, देखें, मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। मेरी कंपनी का नाम है Allied Marketing, ठीक है। इधर से आपको एड्रेस भी मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। आपके लिए पर्टिकुलर मैं अपना बिजनेस कार्ड भी दे देता हूँ। आपने चूँकि बड़ी मोहब्बत से पूछा है, हम फील्ड सेल ऑफिसर सर आप सेल से हैं, ढूंढ रहे हैं, और हम पिछले एक महीने में कोई बीस लोगों का इंटरव्यू कर चुके हैं और उसमें से चार हमने सेलेक्ट किए, जिनमें से एक को उसकी प्रीवियस कंपनी ने उस वही स्टे वही पोजीशन दे दी जो जिस पे हम हायर करना चाह रहे थे, वही पैसे दे दिए, तो उन्होंने रिटेन कर लिया, वो नहीं आया। मेक सेंस, उसको उसी के साथ लॉयल रहना चाहिए था पिछली कंपनी के साथ। वैसे तो मेरा इस पर ऑब्जेक्शन है, जब मैंने एक कंपनी छोड़ी थी तो उन्होंने कहा जी आप रुक जाएं यहाँ पे, ना जाएं, तो आपको क्या मिल रहा है? मैं कहा what are you talking about, I have made the commitment.
और फिर वो उसको रिटेन करने रिटेन करने के बाद ख्वार भी करते हैं अल्टरनेट यार।
तो मैं तो नहीं रोक रहा। उन्होंने मुझे रिटेन करने की बड़ी कोशिश की। They called my at my home, I was newly wed at time. The chairman called on the home number and talk to my wife. तो उन्होंने भी अच्छा जवाब दिया, उन्होंने कहा जी I am not the decision maker, I just entered into his life, तो वही डिसीजन करेंगे, मैं तो नहीं कर सकता। सो खैर मैं गया आगे जाके ज्वाइन की अगली कंपनी। सो ऐसा नहीं हो सकता कि आप दो लोग ऐसे थे जो कि आए एक एक दिन, जैसे सर ने कहा कि यार वो मैंने तो अच्छी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस की है, लेकिन अब कह रहे हैं फिर परफॉर्मेंस करो। तो परफॉर्मेंस भाई खाना हर रोज़ खाना है, ऑर्गेनाइजेशन ने तो चलना ही चल चलाना है ऑर्गेनाइजेशन को, रोज़ एक्सपेंसेस होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, तो परफॉर्मेंस तो न्यू डे न्यू गोल्स। सो दो ने आके कहा कि सर आपके वहाँ तो काम ही बड़ा है, एक्सक्यूज़ करके चले गए। एक उनमें से काम कर रहा है, बड़ा खुश है, ठीक। अच्छा वो जो हमने कहा बीस इंटरव्यू किए हमने, उसमें से चार क्यों सेलेक्ट किए? वो कोई क्राइटेरिया, कोई कॉम्पिटेंसीज हैं उसके ऊपर पूरा उतरें, और कोई और क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, बाकी चीज़ें हैं। सो वैसे तो हमारे पास इंटरव्यू उसी वक्त आता है जब वो कुछ बेसिक चीज़ों के ऊपर क्राइटेरिया पूरा हो जाता है, एचआर वाले भेजते हैं, तो उसमें से हमने वो सिलेक्ट किए थे। मैं आपको बता रहा हूँ अच्छे रिसोर्सेज की बड़ी ज़रूरत है। बहुत सारे हमारे लोग तो ये जो मैं बातें आपसे कर रहा हूँ ना, इंटेग्रिटी की, इंटेंट की, कैपेबिलिटी की, रिजल्ट्स की, ये मैं बातें आपसे ऐसे ही नहीं कर रहा। ये सारी बातें पता चल जाती हैं बंदे बंदे में इंटेग्रिटी है कि नहीं है। ये जो रिसोर्स मैन हमारे पास उसके टूल्स हैं ना, वी चेक हिम कि बंदा ट्रस्टवर्दी है कि नहीं है, पता चल जाता है। और इंटेंट क्या है बंदे का, कोई मेंटल डिसऑर्डर तो नहीं है, कल को किसी को कुछ और ही ना कर दे दफ्तर में, कोई और माहौल ही ना बना दे ऑफिस में, सेल्स टीम को यूं नहीं, क्यों सर, तो कुछ और फेस ना करना पड़ जाए, वो सारी वर्किंग होती है। सो वो जो जो कहते हैं ना कि आपको ज़िंदगी में हमेशा शुरू में पहली बात क्या थी, स्टे पॉजिटिव था ना, सो पॉजिटिव रह के चलना है। तो जगह बड़ी हैं सर, कोई मसला नहीं है, पोजीशंस रोज़ आती हैं, आप अप्लाई करें इंशाल्लाह देख लेते हैं। जी sir,
सर आप
I I will love to कि अगर आप लोग आ, हमें आके जिस जिसको जॉब चाहिए हमसे बात करे, अगर पोजीशन अवेलेबल होगी हम आपको वहाँ पे इंशाल्लाह, ऑब्वियसली एक क्राइटेरिया उस पर पूरा उतरना है और एक इंटरव्यू प्रोसेस है, असेसमेंट प्रोसेस है, उसमें से गुजरना है, उसके बाद हम आपको इंशाल्लाह चांस ज़रूर देंगे। जी सर,
सर मेरा सवाल है कि आप आपकी प्रोफेशनल एक्सपीरियंस के मुताबिक आपके नज़दीक success की डेफिनेशन क्या है? दूसरा सर आ, मेरा ख्याल है कि ज़्यादा लोग जो हैं वो आ, हम चाहे इंटेग्रिटी की बात करें, इंटेंट की करें या Capability की करें, वो इसके ट्रैक से success के ऑब्सेशन में बेसिकली डी ट्रैक होते हैं। तो दोनों चीज़ों पे गाइड कीजिएगा कि success क्या है और गैर ज़रूरी ऑब्सेशन क्या है इसके बारे में जो कि लोगों को डी ट्रैक करता है।
बड़ा अच्छा सवाल किया है। बेसिकली देखें, हर इंडिविजुअल के लिए जो success है वो बिल्कुल डिफरेंट है। मेरे लिए success किसी और तरह से मैटर करती है, सर आपके लिए किसी और तरह से करती है, आपके लिए शायद किसी और तरह से करती हो। तो success रिलेटेड है जो आपकी ज़िंदगी की गोल सेटिंग है। आपने जो ज़िंदगी में गोल सेट किए हैं, जो आपने अपनी ज़िंदगी में, कभी किसी ने अपनी पर्सनल स्टेटमेंट लिखी है, जितने दोस्त बैठे हैं लिखी है कि जी मैं ज़िंदगी में क्या क्या करूँगा, कोई गोल सेटिंग, कोई जिंद अपना पर्सनल विजन किसी ने लिखा है कि मैं अपनी ज़िंदगी में ये करूँगा, ठीक है। सो हम बीस लोगों में से दो लोग कह रहे हैं हमने लिखा है। अब वो भी ऑब्वियसली आप लोगों ने किसी से चेक ज़रूर कराया होगा, किसी सीनियर से, किसी विजनरी बंदे से कि यार मैंने ठीक लिखा है या नहीं लिखा। सो बेसिकली तो success कब मिलती है? जो आपने गोल सेटिंग की थी, जो आपने अपना विजन डिसाइड किया था, आप वहाँ पे पहुँच गए, तो ऑब्वियसली आपने वो अकम्पलिशमेंट जो ज़िंदगी में सोची हुई थी वो हासिल कर ली है अपनी ज़िंदगी में, और किस किस टाइम फ्रेम में कौन कौन सी अकम्पलिशमेंट लिखी हुई थी वो अगर आपने अचीव कर लिया तो success स्टोरी है, अगर नहीं की तो you are not successful, you are unsuccessful. फिर अकम्पलिशमेंट कब मिलती है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है ज़िंदगी का। अकम्पलिशमेंट सिर्फ उसी वक्त मिलेगी जब आपने जो success स्टोरी बनाई है वो पूरी ईमानदारी से बनाई है, वो इंटेग्रिटी उसके अंदर थी, इंटेंट आपका ठीक था, आपका करेक्टर हंड्रेड परसेंट प्रूवन था कि आपने सही जायज़ तरीके से वो success हासिल की है, then you will feel accomplishment for your success. Otherwise आप परेशान रहेंगे, अंदर से आप डिस्टर्ब होंगे, आप कहीं ना कहीं गिल्ट आपके अंदर होगा कि ये मैंने जो भी इज़्ज़त तरीन जो मुकाम हासिल किया वो गलत तरीके से किया है, फिर आप उसको success स्टोरी नहीं कह सकते। Hope I answered your question. Thank you.
एक्चुअली सर ये होता है कि जब भी पूछते हैं यूनिवर्सिटी में के स्टूडेंट से तो कोई ना कोई आगे से पूछ लेता है कि अ, क्या गोल है, लाइफ गोल्स क्या सेट किए हैं, विजन क्या है। तो बेसिकली जो मेरे विजन से जो मेरे गोल सेट है वो हर किसी के माइंड में नहीं आती। जो सक्सेसफुल बंदा होता है वही समझ लेता है कि वो कर सकते हैं। और सर तकरीबन जिन चीज़ को मैंने बताया है तो सिर्फ एक या दो ने इनकरेज किया है उस हवाले से, बाकी सारे डिस्करेज ही करते हैं, आगे से हंसते हैं कि ये तो आप अचीव ही नहीं कर सकते, तो बिल्कुल नामुमकिन है और ये कर ही नहीं सकते। तो इस वजह से सर ये है कि आगे से मैं किसी को बुलाए जो गोल सेट किया ये विजन है वो मैं नहीं शेयर करता किसी के साथ, क्योंकि सर आगे से सिर्फ डिमोटिवेशन मिलती है, वो मोटिवेट नहीं करते। तो क्या सर फिर शेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए उस हवाले से सर?
देखें, वैसे तो वो बच्चों को भी सिखाया जाता है ना कि शेयरिंग इज़ केयरिंग। सो मेरा नहीं ख्याल कि किसी से शेयर नहीं करना चाहिए। उसके दो तीन पर्पसेज हो सकते हैं। एक, आप उससे शेयर कर रहे हैं कि जो आपकी और हेल्प कर दे और आपने जो भी अपना ज़िंदगी का मिशन बनाया है, जो वैल्यूज़ आपने डिज़ाइन की हैं अपने लिए, उनमें कुछ बेहतरी कर सकता है। ऑब्वियसली वो आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होगा, ज़्यादा कैपेबल होगा, ज़्यादा क्या कहते हैं उसका ज़िंदगी का विजन और बहुत सारी अपनी ज़िंदगी के जो एक्सपीरियंस है वो ले चुका होगा और उसने अपनी फेलुअर से success स्टोरियाँ हासिल की होंगी या दूसरों से सीख के की होंगी। तो ऐसे बंदे के साथ जब भी करेंगे वो आपकी हेल्प करेगा, आपको इनकरेज करेगा, आपको पॉजिटिवली बहुत सारी चीज़ें बता जाएगा। अच्छा, अब आप कहते हैं कि नहीं, मैंने अपने जैसे ही जो स्टूडेंट हैं या जो अभी फर्स्ट स्टेज ऑफ लीडरशिप पे हैं उससे शेयर करता हूँ, तो उनमें से अक्सर कहते हैं यार ये तो हो ही नहीं सकता। तो मैंने पहले ही दफ़ा आपको क्या बताया था कि फिफ्टी परसेंट अगर बनाते हैं अपने गोल्स सही, उनमें से एट परसेंट सिर्फ अचीव कर पाते हैं। तो भाई बाकी जो नाइन्टी टू परसेंट हैं वो कहेंगे यार तुम पता नहीं कौन सी स्टोरियाँ सुनाते रहते हो, तुम पता नहीं कौन सी बातें कर रहे हो, तुम पता नहीं ए, किस दुनिया में रहते हो, ठीक है, कोई ड्रामा ही तुम्हारी सोच है, तुम ये बातें तो हो ही नहीं सकती। तो उनको कहने दें, उनमें से अगर एक भी बंदा आपकी बात समझ गया तो आपने अपना काम कर दिया। तो आप जो अपना काम कर रहे हैं, जो बता रहे हैं कि यार अपने दोस्तों को, अपने कुलीग्स को, अपने क्लास फेलोज़ को कि यार अपना गोल सेटिंग करो, अपनी ज़िंदगी में मेहनत करो, अपनी ज़िंदगी में आगे जाओ, आप अच्छा काम कर रहे हैं, आप उसको कंटिन्यू रखें, आपको छुपा के रखने की कोई ज़रूरत नहीं कोई भी चीज़, ठीक है। किसी ने सुना है कि टोयोटा जो है उसकी असम्बली लाइन, उस कौन कौन से पार्ट्स यूज़ करते हैं, कैसे वो चीज़ें असेंबल होती हैं, कैसे मैन्युफैक्चर होती हैं, सारी वेबसाइट पे दी हुई हैं।
तो कोई भी आके बना ले। तो आज के दौर में कोई चीज़ छुपी रह सकती है? कोई चीज़ छुपाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को बताएं कि यार मैंने ये किया था, उसका ये रिज़ल्ट निकला, ठीक है। हो सकता है कोई आपको उसमें इम्प्रूवमेंट बता दे, हो सकता है कोई इनकरेज कर दे, हो सकता है आपसे कोई इंस्पायर हो जाए, ठीक है, कुछ भी हो सकता है।
तो सर इस पे मैंने एक टीचर से बात शेयर की थी तो वो मेरी हेल्प कर रहे हैं, और अभी भी मतलब जो मेरे गोल है तो वो भी यही चाहते हैं कि वो भी इस तरह कुछ करना चाह रहे थे, लेकिन उनको टाइम नहीं मिला, मौका नहीं मिला और किसी ने गाइड नहीं किया था अच्छे तरीके से। तो वो अब मुझे भी गाइड कर रहे हैं, अपनी भी वो बढ़ाना चाह रहे हैं जो अपने अचीवमेंट्स है, और मेरी भी हेल्प कर रहे हैं।
देखें, वैसे तो मैं इससे एग्री नहीं करता कि वो जी फ़लाँ बंदा कर नहीं सका सका। के एफ सी वो जो है उसके जो ऑनर ने साठ साल की उम्र में शुरू किया था, तो it's never late, anybody can start any time. So वो कोई ऐसा मसला नहीं है। मेरे ख्याल में हमने आ, कुछ ना कुछ क्वेश्चन आंसर ले लिए हैं सब, कोई शायद एक आध दोस्त रह गए हैं। Time is already over. Thank you very much. I hope कि आपको इसका कुछ फ़ायदा हुआ होगा। Thank you.